देखो कृपा अग्रवाल नालायक, क्यों बोलो तो? कल आई आज नहीं आई। तुम्हारी फ्रेंड को क्या हुआ? अच्छा, तुम लोग को तो ये लगता होगा सर को तो पता नहीं है, ऐसा नहीं है। एक बार जो देख लेते हैं ना बस छप जाता है चेहरा एकदम। ठीक है, कृपा का लाइफ है, वो पढ़ेगी तो अच्छा बात है। सर ऑनलाइन में है, देखो नहीं ऑनलाइन और ऑफ, ऑफलाइन में क्यों नहीं हूँ, बात ये है। ऑनलाइन में तो सभी लोग रह सकते हैं। लाइक अ बैंडेड, किसको चाहिए banded? The girl from West Delhi. देखो भैया, हम तो आज कृपा का एग्जांपल लेके सिर्फ यही बोल सकते हैं, CM1 सबके निकलेंगे, ठीक है, बट निकलेंगे उसी के जो लास्ट तक क्लास में आएगा। अब देखो कोई बॉम्बे वाला सर बोलेगा सर बॉम्बे वाला के पास तो ऑप्शन नहीं है ना, जिसके पास ऑप्शन नहीं है वो तो ठीक है, लेकिन जिसके पास ऑप्शन है फिर भी वो नहीं आ रहा है, मतलब दिक्कत है। अरे ये जगह खाली क्यों है?
सर आप क्लास का टाइमिंग अच्छा कर दो, आ जाएंगे।
क्लास का टाइम तो एकदम सही है, छह से आठ।
सर पाँच बजे कॉलेज खत्म होता है, फिर आप छह बजे क्लास करने बुला रहे हो।
हाँ तो तुम यहाँ आओगे, आधा घंटा रिवाइज करोगे, उसी में निकल जाएगा। बेचारा ये लड़का लोग तो दो बजे से आया हुआ है, पढ़ रहा है, ऐसे थोड़ी होता है। बकवास। क्लास में सब लोग आएगा, ठीक है, जो ऑनलाइन मोड में कर रहा है, आओ इधर आओ, देखा, देखो देखो कहाँ कहाँ से आ रहे, चंडीगढ़ से लोग आ रहे क्लास में पढ़ने के लिए। बैठो बैठो, देखो कितना दूर से आ रहे लोग, ऐसे थोड़ी है। बैठो बैठो बैठो, पानी वानी कुछ मंगाए? ये लो, लो पानी लो, पानी, अरे लो लो पानी लो, अरे लो। सुनो, तो कल क्या हुआ, कल हम लोग चालू किए, राइट? तो कल हम लोग किए हम लोग का फर्स्ट क्लास, ठीक है। कल हमने बेसिक चीज समझा कि कैसे प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट होता है, राइट? तो आज का क्लास हम लोग चालू करेंगे टी क्यू एक्स से, ठीक है। टी क्यू एक्स से आज का क्लास को चालू कर रहे हैं, भगवान का नाम लेके।
डेफर्ड, हाँ हाँ सब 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 होगा। टी क्यू एक्स से चालू कर रहे हैं। टी क्यू एक्स का मतलब क्या है? टी क्यू एक्स का मतलब है एक्स साल का आदमी आने वाला टी इयर्स के अंदर अंदर मर जाएगा। इट्स नॉट इंपॉर्टेंट कि वो टी पे मरे, टी के पहले पहले वो कभी भी मर जाएगा। ठीक है, आज हम लोग समझेंगे बेसिक प्रोडक्ट्स के बारे में। ध्यान से सुनना, हम लोग एकदम पूरा डेप्थ में जा चुके हैं, लीन हो चुके हैं अब हम लोग, ठीक है ना। तो ध्यान देना, क्या क्या टाइप का प्रोडक्ट एक कंपनी सेल करता है जो कि आपके एग्जाम में आएगा। कंपनी बहुत सारे टाइप का प्रोडक्ट सेल करता है। अपने को क्या क्या पढ़ना है, सबसे पहले होल लाइफ एश्योरेंस, ठीक है। कुछ लिखना नहीं, सुनो, सुनने का पैसा दिया, लिखना पढ़ना तो घर पे है, सुनने का पैसा दिया, ठीक है। तो होल लाइफ इंश्योरेंस का मतलब क्या है, जब भी पॉलिसी होल्डर मरेगा उसके डिपेंडेंट्स को पैसा मिलेगा। अब इसमें भी बहुत सारा केस बन सकता है। एक हो सकता है immediately on death. Immediately on death का मतलब क्या है, जब मरा उसी समय पैसा मिल गया। सोचो, इमेजिन करो, आदमी मर गया, इंश्योरेंस कंपनी वाला बोला ding dong, immediately on death, ठीक है। एक होता है end of the year of death. End of the year of death का मतलब क्या है, जिस साल में मरेगा उस साल के एंड पे पैसा मिलेगा, ठीक है ना। मान लो तुम सत्रह और अठारह के बीच में मरा, पॉलिसी लिया टाइम जीरो पे, टाइम जीरो मतलब ड्यूरेशन जीरो, एज तो कुछ भी होगा। सत्रह और अठारह के बीच में मरा तो पैसा कब मिलेगा, अठारह। और एक केस क्या बन सकता है तुम बताओ, एंड ऑफ द ईयर हो गया, इमीडिएटली हो गया, और एक केस क्या बन सकता है? हम लोग जब एनवीटी किए थे तो तीन केस किए थे, है ना। इसमें बताओ कौन सा केस छूट रहा है? मिड वाला तो हो गया ना इमीडिएटली।
Excuse me sir.
हाँ कौन बोला अभी?
This is Shashwat sir.
Yes Shashwat बोलो।
एक्चुअली मैं न्यू स्टूडेंट हूँ, आज मेरा फर्स्ट क्लास है।
ओके
प्रॉब्ली आपने जो बोला third case defer deferred case हो सकता है।
ठीक है शाश्वत, आज तुमको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आज तुम कुछ ना जवाब दो क्योंकि तुम फंस सकते हो, ठीक है ना। तो आज तुम सुनो, आज क्लास का नियम समझो, ठीक है, क्योंकि चुड़ैल तुम्हें कभी भी पकड़ सकती है।
और
हाँ yes, start of the year नहीं हो सकता है, ठीक है। अब तुम लोग का दिमाग खुलना चालू हो गया। स्टार्ट ऑफ द ईयर तो नहीं हो सकता है, कैसे पता चलेगा कि इस साल मरने वाला है, ठीक है, वो तो पॉसिबल नहीं है। सोचो अगर बोला सर इस साल आप मरने वाले हैं, पैसा लीजिए, हाँ नहीं, दो ही केस हो सकता है, end of the year and immediately on death. नहीं, दो ही केस हो सकता है, तीसरा केस नहीं है। ठीक है, तो होल लाइफ हो गया। टर्म में क्या होगा, एक पर्टिकुलर टर्म के अंदर अगर आप मरोगे तो पैसा मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। Term is the most cheap product, माने उससे सस्ता नहीं होगा। अगर आपको इंश्योरेंस के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी लेना है तो टर्म लो, सेविंग्स के लिए लेना है तो एंडाउमेंट। एंडाउमेंट का मतलब क्या होता है, ध्यान देना, 25 साल का ड्यूरेशन है, आप 17 और 18 के बीच में मरे, end of the year policy है तो आपको पैसा 18 पे मिलेगा। आप 26 और 27 के बीच में मरे तो पैसा कब मिलेगा, end of the year policy है, तुम बताओ। वेरी गुड, ठीक है, हाँ ठीक है, रिपीट हम करेंगे, हम पूछ रहे क्वेश्चन, तुम ही जवाब देना, ठीक है। एंडाउमेंट इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, ठीक है, एंड ऑफ द ईयर है, तो 17 और 18 के बीच में अगर मरता है तो पैसा 18 पे मिलता है, अगर 26 और 27 के बीच में मरेगा तो हाँ 25 पे मिलेगा। वेरी गुड, वेरी गुड, 25 पे मिलेगा, क्योंकि टर्म के एंड पे जिंदा है, पैसा लो, पॉलिसी खत्म, ठीक है ना। अगर मान लो 30 और 31 के बीच में मरता है तो पैसा कहां मिलेगा, 25 पे। अगर तुम टर्म के एंड पे जिंदा हो तो प्योर एंडाउमेंट एक्टिवेट होगा, ठीक है। और अगर तुम टर्म के पहले मर जाते हो तो टर्म एक्टिवेट होगा। प्योर एंडाउमेंट का मतलब क्या है, आप टर्म के एंड पे जिंदा हो तो आपको पैसा मिलेगा, नहीं तो पैसा नहीं मिलेगा। और एक होता है deferred whole life assurance. Deferred whole life assurance में स्टार्टिंग में कूलिंग ऑफ पीरियड होता है। कूलिंग ऑफ पीरियड मतलब आप आज पॉलिसी लिए, बोलेगा सर 4 साल के पहले आपको कोई क्लेम नहीं मिलेगा, आप मरेंगे आप जिएंगे, आपके ऊपर में 4 साल के पहले कोई क्लेम हम लोग नहीं देंगे। तो क्लेम मिलना कब चालू होगा, 5वें साल में अगर आप मरते हो तो। कुछ पीरियड के लिए डेफर्ड है। इंश्योरेंस में जनरली कूलिंग ऑफ पीरियड होता है। आज जैसे मान लो तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा कर्जा है, ठीक है, तुम 10 करोड़ का पॉलिसी लेके डूब गया तो तुम्हारे संग संग तो कंपनी भी डूब जाएगा। सर आप कैसा बात कर रहे हैं, एक आदमी अपना जान गंवा दिया, सोचना पड़ता है, सोचना पड़ता है, कंपनी का नुकसान नहीं करा सकते हैं, ठीक है। तो deferred whole life assurance policy. अब देखो स्टार्टिंग में क्या होता है ना, कंपनी शुरू के ईयर्स में ना बहुत ज्यादा स्केप्टिकल, अ, माइंडसेट का होता है, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म अप्लाई करता है, मतलब मर गया, अच्छा कैसे मर गया, क्या हुआ, पहले बीमारी था बताया नहीं ना, ऐसे मैंने पूरा क्वेश्चन आंसर होगा, ऐसे नहीं देगा क्लेम। बट हाँ 5-10 साल हो गया फिर कंपनी ठीक है, नॉर्मलाइज हो गया, 5 साल 10 साल ठीक है, बट पहला 2-3 साल में बहुत झमेला करेगा क्लेम देने में। अच्छा इसलिए, इसलिए पॉलिसी लिए थे, ठीक है ना? तो वो सब चीज है। तो हमने पांच टाइप का प्रोडक्ट डिस्कस किया। होल लाइफ इंश्योरेंस, आप जब मरोगे तब पैसा मिलेगा, कभी भी। टर्म, एक पर्टिकुलर टर्म के अंदर मरने से, नहीं तो बाद में मरने से नहीं मिलेगा। प्योर एंडाउमेंट टर्म के एंड पे जिंदा हो तो मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये जीरो है, ये बीस है, ये छब्बीस है और ये सत्ताईस है, तुम बताएगा तुम, ठीक है? तो बीस साल का प्योर एंडाउमेंट है, ठीक है? तुम छब्बीस और सत्ताईस के बीच में मर रहे हैं, पैसा कहां मिलेगा? तुम सत्रह और अट्ठारह के बीच में मर रहे हैं, पैसा कहां मिलेगा? ठीक है, ठीक है ना? पहले मर गया तब तो टर्म के एंड पे जिंदा नहीं है, मतलब पैसा नहीं मिलेगा। इधर देखो, इधर देखो, आंख में देखो, एंडाउमेंट इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, एंडाउमेंट इंश्योरेंस प्रोडक्ट है बीस साल का, सत्रह और अठारह के बीच में मर गया, पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा? देखा, देखा, इतना भोला है ये, इसलिए मैं इसको पसंद करता हूं। इतना भोला है ये, इतना सा है, इतना सा, इतना सा आता है तुम लोग मेरे पास। पहला दो तीन पेपर क्लियर करे, बोला who sir, excuse me, talk to my PA. अच्छा पढ़ाया था मुझे। एंडाउमेंट इंश्योरेंस का मतलब क्या है? टर्म के पहले मर गया तो जब मर मिलेगा, टर्म के बाद मर गया तो टर्म के एंड पे जिंदा है तो टर्म के एंड पे मिलेगा। एंडाउमेंट में तो पैसा मिलना ही मिलना है, एंडाउमेंट में तो पैसा मिलना ही मिलना है। जब मैं बोला सत्रह अठारह के बीच में मरेगा तो तुम लोगों को क्वेश्चन होना चाहिए एंड ऑफ द ईयर या इमीडिएटली। अगर इमीडिएटली तो सर जैसा मरा उसी टाइम पे मिलेगा, और अगर एंड ऑफ द ईयर होता तो अट्ठारह। डेफर्ड में पांच साल डेफर्ड है, ठीक है, पांच साल डेफर्ड है, तीन साल के अंदर अंदर मर गया तो पैसा नहीं मिलेगा। सिंपल है, पांच टाइप का प्रोडक्ट है, क्या लिख लो, क्या क्या लिख लो। सबसे पहला हमने पढ़ा होल लाइफ एश्योरेंस, फिर हमने पढ़ा टर्म एश्योरेंस, फिर हमने पढ़ा प्योर एंडाउमेंट, फिर हमने पढ़ा endowment assurance which is pure endowment plus term assurance. ये वाला है एंडाउमेंट, एंडाउमेंट एश्योरेंस, और एक है डेफर्ड होल लाइफ एश्योरेंस। मैंने तेईस तारीख को जश्न एक साथ मनाएंगे, उस दिन कोई मिस आउट मत कीजिएगा। तेईस नवंबर शनिवार का दिन है, ठीक है, शनिवार तेईस नवंबर, उस दिन syllabus को करेंगे खत्म, डाउट्स को करेंगे खात्मा और फिर चलेंगे बस। डेफर्ड होल लाइफ इंश्योरेंस, DWLA, deferred whole life assurance. Yes Pranit.
Sir third और फोर्थ में एक बार डिफरेंस बता दोगे?
Pure endowment का मतलब क्या होता है? आप टर्म के एंड पे जिंदा हो तो पैसा मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, प्योर एंडाउमेंट में क्या एक ही टाइम पे पैसा मिल सकता है? यस और नो? यस। अरे प्योर एंडाउमेंट में तो पेमेंट का खाली एक ही टाइम पीरियड है, टर्म का एंड। वो सिर्फ ये चीज चेक करेगा क्या पॉलिसी होल्डर जिंदा है, है तो दे दो, नहीं है तो नहीं मिलेगा, सिंपल, खत्म। ठीक है। क्यों? अगर मान लो आ, मैं कोई एक ऐसा प्रोडक्ट लेता हूं, एक्चुअली तुमको समझाते हैं। अब तुम जब तुम ऐसा क्वेश्चन पूछते ही क्यों इंटेलेक्चुअल, ताकि पूरा क्लास का टाइम वेस्ट हो जाए। अब सुनो, एक बात बताते हैं। हमने एक प्राइज मनी बनाया, ठीक है, हमने एक प्राइज मनी बनाया कि पहला दिन क्लास में सबको सौ सौ रुपए देना है। पहला दिन क्लास में सबको सौ सौ रुपया देना है, ठीक है। जैसे मान लो अपना क्लास चालू हुआ था सोलह सितंबर, ठीक है, तो सौ सौ रुपए सब देंगे, ठीक है। और उस दिन मान लो सौ लोग आए थे, ठीक है, एक साल का कोर्स है, ठीक है, एक साल पैसा अक्यूमुलेट होगा सबका पैसा। ओ मैडम what is this, ये आएगा इंटरव्यू में, ठीक है ना, पेपर क्लियर करने से कुछ नहीं होता है। सौ सौ रुपए सब लोग दे दिया, सौ लोग आए थे क्लास में, सोचो मैनिफेस्ट करो ना, अगर आए बारह लोग के तो क्या हुआ, छह महीना बाद सौ लोग ही होंगे, यस, ठीक है। तो सौ इंटू सौ कितना हो गया, दस हजार। दस परसेंट के ब्याज से पैसा अक्यूमुलेट होगा, ठीक है, सबका पैसा, तुम लोग सबका पैसा है, बट एक क्लॉज क्या लगा दिया, अब एक साल के बाद जो लास्ट क्लास होगा, मान लो पंद्रह सितंबर दो हजार पच्चीस, उस दिन जो क्लास में आएगा ना, उन सब में वो पैसा बट जाएगा। अब तुम लोग हिसाब लगा लो क्लास में कितने लोग आएंगे, तुम लोग का एस्टिमेट क्या बोलता है, मैक्सिमम दस, समझा? तो दस हजार अक्यूमुलेट होगा ग्यारह हजार पे, और दस लोग आएंगे तो सब में पैसा बटेगा। तो जो आ रहा है उसको तो कितना अच्छा पैसा मिल रहा है ना, इन्वेस्ट कितना किया एक सौ, और ग्यारह हजार को डिवाइड करेंगे दस से तो कितना होगा, ग्यारह सौ मिलेगा। लेकिन यही अगर तुम बैंक में पैसा डालता सौ रुपया तो कितना होता है, एक सौ दस। लेकिन तुमको कितना मिल रहा है, ग्यारह सौ, क्योंकि तुम बैंक में नहीं डाला, तुम प्योर एंडोमेंट प्रोडक्ट लिया, क्योंकि प्योर एंडोमेंट में वो लोग हट जाएगा जो लोग मर जाएगा। तो सर हाँ It's not important, it's not important. There is a probability that the payment is contingent ना, मतलब यहां पर हम लोग बात सिर्फ मरने का नहीं कर रहे हैं। आज कंपनी क्या बोल रहा है, आज मेरे को, अब जैसे मैं आपको पेंशन के बारे में बताता हूं, मेरे पास क्या है ना, पैसा आते रहता है, ठीक है, मैं तुम लोग को बताता हूँ हिसाब। तो पैसा ऐसे आते रहता है, तो पहले मैं पैसा डालता हूँ म्यूचुअल फंड में, फिर डालता हूँ पीएमएस में, ठीक है, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट में डालता हूँ, बॉन्ड में डालता हूँ, ऐसे करके थोड़ा लिक्विड फंड में डालता हूँ, गोल्ड सिल्वर सब में डाल देता हूँ, फिर भी पैसा बचता है, ठीक है। दान क्यों कर दूं, दान, दान ऐसे नहीं होता है, ठीक है। तो फिर भी जो पैसा बचता है उसको मैं डालता हूं पेंशन में। पेंशन फंड में क्या है, आप वॉलंटरीली डोनेट करिए। एक होता है पीपीएफ, पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ये सब समझो तुम लोग, तुम लोग ये सब समझो। पब्लिक प्रोविडेंट फंड में सात परसेंट का ब्याज मिलता है, दैट इज टैक्स फ्री। तीस परसेंट का ब्रैकेट में अपर टैक्स स्लैब में मैं आता हूं, तो मतलब मोटा मोटी दस परसेंट का ब्याज हो गया उसमें, लेकिन लिमिट है उसमें। गवर्नमेंट क्या बोलता है, आपको डालना है डालिए, साल का डेढ़ लाख से ज्यादा आप नहीं डाल सकते। तो मैं क्या करूं, मेरे पास दस पंद्रह लाख में क्या करूं, तो डेढ़ लाख तो वहां डाल दिया। फिर उसके बाद एक आता है वॉलंटरी प्रोविडेंट फंड, मतलब उसमें क्या है, आप अपने मन की इच्छा डाल सकते हो, वो पैसा आप रिटायरमेंट में निकालोगे, चीज समझो, ठीक है, वो पैसा आप रिटायरमेंट के टाइम पे निकालोगे। तो रिटायरमेंट जब होता है आदमी का, मान लो लमसम जनरेट हुआ पांच करोड़ का, तो पांच करोड़ में गवर्नमेंट ऐसा नियम बना रखा है, बोलता है एक सर्टेन परसेंटेज आप लमसम ले, लमसम ले सकते हो। अभी इंसान का दिमाग सटक रहा है इस उम्र में, बिना कुछ किए ही इतना उड़ रहा है, तो पैंसठ साल का उम्र में तो कितना ही सटक जाएगा। तो गवर्नमेंट बोला आपको अपना जीवन को एकदम अच्छे से चलाना है, क्योंकि पैंसठ साल आपका हो गया है उम्र, अब आपके पास कोई एक्टिव सोर्स ऑफ इनकम नहीं रहेगा। तो गवर्नमेंट क्या बोला, इसका चालीस परसेंट आप लमसम में निकालो। तो मान लो पांच करोड़ का चालीस परसेंट बोला बीस, दो करोड़ आपको जो करना आप करिए, बैलेंस तीन करोड़ आप चाहते हुए भी आप लमसम में नहीं ले सकते, आपको उसका एन्युटी ही लेना पड़ेगा। अब एन्युटी का वो लोग एक रेट कैलकुलेट करता है based on your mortality characteristics. If your life expectancy is high, the annuity amount per month will be lower. Exactly, क्योंकि ज्यादा में बैठेगा ना, ज्यादा ड्यूरेशन में। If your life expectancy is lower, अब इंश्योरेंस कंपनी एवरेज करता है, बोलता है पैंसठ साल का सब एक को, सबको एक में मिलाओ, तो वो चाहते हुए भी तुमको एन्युटी फॉर्म में ही आ, लेना पड़ेगा, समझा? तो insurance is not only about mortality, it's about कि आप सर्वाइवल के प्रोडक्ट्स भी देते हो। देखो बहुत अवेयरनेस का बहुत कमी है, ठीक है ना, अवेयरनेस का बहुत कमी है। एंड इंसान जब तक ये नहीं समझेगा, आज मैं आपको बताता हूँ, जब भी रिसेशन आएगा ना, जब भी रिसेशन आएगा तो पहले मेरा कंपनी डूबेगा, उसके बाद टाटा का कंपनी डूबेगा। ये चीज आप समझो। आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि टाटा कितनी बड़ी कंपनी है, ठीक है ना, उसके पास कितना रिजर्व है, वो क्या कर सकता है, आपको आइडिया नहीं है।
ठीक है, तो बेसिकली इंसान को वो फेथ नहीं है, वो कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि वो समझता नहीं है, ठीक है। तो वो रिस्क के ऊपर में, बट सर्वाइवल में भी प्रोबेबिलिटी एसोसिएटेड है ना। तो आप जब देखोगे, अभी आप discounting factor जो आप करते हो, ये क्या हो रहा है, कॉपी हो गया ना, एक मिनट। अभी जैसे मान लो आप जब, अ, discounting factor CT1 में करते हो, जब सर्टेन कैश फ्लो में, तो V to the power N, ठीक है। बट अभी हम लोग करेंगे into probability factor which is NPX. NPX मतलब एन ईयर्स का सर्वाइवल प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब जब हम लोग इसका अक्यूमुलेशन फैक्टर निकालेंगे तो ये आएगा 1 by V to the power N NPX, which is what, 1 plus I to the power N by NPX. तो ये जो डिवाइड जो हो रहा है ना, this is making the accumulation higher. अरे समझो, 100 इंटू 1.1 का फैक्टर डिवाइड बाय 0.1 होगा ना, क्योंकि लास्ट तक तो सिर्फ 10% लोग ही आएंगे, तो कितना आ रहा है अमाउंट, 1100। समझा, ये चीज होता है, ठीक है। ओके नेक्स्ट, ये रहा हो गया सबका कॉपी।
सर एक क्वेश्चन पूछूं?
हाँ क्वेश्चन पूछो। यस।
um, म- जैसे हम लोग जब कैलकुलेट करते हैं, आप जो ले रहे हो इसमें आप स्मोकिंग का कैरेक्टरिस्टिक ये सब नहीं ले रहे हो, I Understand वो कॉम्प्लिकेट कर देगा, लेकिन इवन जब सेल्समैन बेचता है, मैं हो सकता है जिम जाता हूँ, आप स्मोक करते हो, तीसरा कोई और नहीं करता है, तो वो तो जब हम लोग मॉर्टेलिटी देखते हैं कोई भी ऐसा सेंसस थोड़ी बनता है कि तुम स्मोक करते हो तो मर गया क्या, ये ये तो मतलब हाँ।
हम्म, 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 हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। नहीं नहीं, तुम गलत समझे हो, एक second, you did not follow yesterday, I said rating factors तो होता ही है, आप जब फॉर्म भरोगे ना तो, अ, मतलब उसमें सब चीज ही आते हैं, उसमें सारे ही चीज आते हैं। मैंने बोला आपसे हर चीज, हाँ हाँ,
हाँ तो वही मैं बोल रहा हूँ। तो इसका डेटा कहाँ है कि मैं स्मोक करता हूँ तो मैं मर जाता हूँ? मतलब डेटा ऐसा होता है ना कि अगर सोसाइटी में इतने लोग मरे।
वो इंश्योरेंस कंपनी के पास पास डेटा है, कंपनी के पास पास डेटा है और इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करता है।
है ऐसा?
जैसे, अ, बहुत सारी बॉडीज होती है, जैसे, अ, इंडिया का डेटा जो एजेंसी होगा वो प्रोवाइड करेगा, और, अ, सारे इंश्योरेंस कंपनीज मिला के आईआरडीए प्रोवाइड करेगा। कंपनी तो सालों साल चल रहा है ना, कंपनी का तो कितना वो हो गया है।
अच्छा, ऐसा डेटा है जिसमें स्मोकर्स के लिए अलग से?
हाँ हाँ, डेफिनेटली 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 डेफिनेटली, ठीक है।
गॉट it, मेरे को ये जानना था।
डेटा तो आज के दिन पे बिक रहा है, डेटा ही तो बिक रहा है, डेटा ही तो बिक रहा है। मैं तुमसे खरीद लूंगा भाई, एक सेकंड रुको, डेटा, डेटा ही तो बिक रहा है आज के दिन पे, डेटा का ही तो दाम है, बोला है ना data is the new oil. मेरे को तुम ऐसा डेटा दे दो, ऐसे इंडिया में कितने बच्चे हैं जिनका 90 प्लस आया मैथ्स में, उसका Excel बना के दे दो, मैं 1 लाख रुपए देने को रेडी हूँ, 1 लाख छोड़ो 10 लाख रुपए दे दूंगा। डेटा का ही तो दाम है ना।
बच्चा क्या सर्च करेगा Actuary science? Praveen sir search करेंगे बच्चे को। तो कंपनी, कंपनी के लिए कौन सा बड़ा, कंपनी तो डेटा अलग अलग सोर्स से कलेक्ट करेगा और फिर उसमें रैंडमनेस भी जनरेट करेगा। अब जैसे देखो कोविड आया, once in a year event है, माने वंस इन अ हंड्रेड ईयर्स का, वंस इन अ डेकेड ऐसे, ऐसा जो आया, तो उसके लिए रैंडम शॉक्स भी करना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है आप जिस डेटा को लेके एस्टिमेट कर रहे हो उसमें इस चीज का इनकॉर्पोरेशन नहीं है। अरे आप आज जैसे देखो मैं पाँच सौ बच्चे का एडमिशन लेके, मुझे पता है पाँच सौ में दस परसेंट बच्चे ही आने वाले हैं, तो मैंने इसके साथ बेंच लगाया यहाँ पर। तो लेकिन मैं जन-, मेरे को पता है ना भाई कि अगर कोई दिन ऐसा हो गया सौ बच्चे आ गए, मेरे को पता है क्या करना है उस दिन, पार्टी लेके चलूंगा तुम लोग को। तो बेसिकली डेटा, डेटा तो हर आज कॉलेज में होता है भाई, कॉलेज में होता है कि डीयू का रिजल्ट एकदम लास्ट में आता है। कितने सारे कॉलेजेस है कैलकाटा में, बॉम्बे में, जो लोग वन पॉइंट फाइव टाइम्स एडमिशन लेते हैं, क्योंकि वो लोग को लास्ट, लास्ट दस साल का हिस्ट्री पता है कितने परसेंट बच्चे कैंसिल करेंगे। नहीं समझा क्या? बहुत सिंपल है ये सब चीज तो, ठीक है। ओके नेक्स्ट।
जैसे कि अगर वो पहले ही मर गया उसका पूरा पैसा नहीं मिला तो इंश्योरेंस कंपनी रख मतलब वही रख लेंगे ना।
नहीं नहीं वो तो मिलेगा भाई, वो तो गवर्नमेंट का है, कहाँ से रख लेगा, पूरा उसके डिपेंडेंट्स को मिलेगा। मरने में तो पूरा पैसा मिल जाएगा उसी समय, ठीक है। कौन सा? हाँ हाँ, अरे वो, वो आपके ऊपर में कि आप उसको एनुइटी में कन्वर्ट कराना चाहते हो कि नहीं कराना चाहते हो। ऐसे क्लॉज देखो इमरजेंसी के टाइम पे तो अलग अलग क्लॉज हो सकता है। अब जैसे पीपीएफ में नियम है कि तुम दस पंद्रह साल पहले पैसा नहीं निकाल सकते है, बट इमरजेंसी के टाइम पे तुमको निकालना ही पड़ेगा पैसा, ठीक है। जब मर जाएंगे तब नहीं, नहीं होल लाइफ में मतलब पैसा मिलेगा ही मिलेगा, आप कभी ना कभी तो मरोगे ही ना, मरने के टाइम पे मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट, मैं और अभी डाउट्स नहीं ले रहा हूं, मैं अभी आगे बढ़ रहा हूं थोड़ा, ठीक है। हेडिंग लगाना force of mortality, mu, mu ध्यान से देखो, मैं एक लिख रहा हूं, mu x is limit h tends to zero h q x by h. एक बार बोर्ड पे पहले देखो सब लोग, बोर्ड पे पहले देखो, dy dx पढ़ा है ना, dy dx का मतलब क्या होता है, x में अगर छोटा सा चेंज होगा तो y में कितना चेंज होगा, x में अगर छोटा, तुम लोग ना हाँ हाँ नहीं बोलता है, x में अगर छोटा सा चेंज होगा तो y में कितना चेंज होगा, ये वही है, ये वही है। यहां पर क्या हो रहा है, टाइम में छोटा सा चेंज हो रहा है, टाइम में छोटा सा चेंज हो रहा है, h is what, small change in time, time में छोटा सा चेंज होने की वजह से q में क्या चेंज हो रहा है, टाइम में छोटा सा चेंज होने की वजह से q में क्या चेंज हो रहा है, that is force of mortality. मतलब एक ऐसा फोर्स जो कि एक अलाइव स्टेट का आदमी को डेड होने पे मजबूर कर दे, उसको बोलते हैं फोर्स ऑफ मोर्टेलिटी। आप दस साल जिए, तुरंत आप पे फोर्स ऑफ मोर्टेलिटी लगा और आप मर गए।
बेसिकली यमराज को बोलते हैं फोर्स ऑफ मोर्टेलिटी, मतलब कि आप उस इंस्टेंट पे मरे जब आप पे फोर्स ऑफ मोर्टेलिटी लगा। ऐसे ही फोर्स ऑफ सिकनेस भी हो सकता है, फोर्स ऑफ लव भी हो सकता है। अरे हाँ भाई, अभी तक तुम्हारा मन में डिसाइडेड था कि भाई कुछ भी हो जाए हमको भैया का ही बात मानना है। भैया बोले हैं कि तीन साल कॉलेज का कोई लड़की लड़का का चक्कर में नहीं पड़ना है हमको, लेकिन तुम ऐसा सुंदरी को देख लिया ना भाई, तुम तुम तो अब तुम बोला भैया जाए भांड में, तो वो फोर्स ऑफ वो हुआ ना भाई, फोर्स ऑफ लव हुआ। तो एक ऐसा ऐसा अभी जो ये हम लोग टू स्टेट बनाए, अलाइव से डेड हुआ। अभी इसमें हम लोग और भी चीज ऐड कर सकते हैं, जैसे मान लो ये अलाइव हुआ, यहाँ पर तुम सिक हो गया, ठीक है, यहाँ पर तुम सिक हो गया, ठीक है, और यहाँ पर तुम डेड हो गया। तो अलाइव से सिक हो सकता है, सिक से अलाइव हो सकता है, अलाइव से डेड हो सकता है, सिक से डेड हो सकता है। कहानी घर घर की है नहीं कि वो रिवर्स बनाएंगे। ये भी तुम लोग का एग्जाम में आएगा, ये भी तुम लोग का एग्जाम में आएगा। ट्रांजिशन डायग्राम बोलते हैं इसको, ट्रांजिशन डायग्राम बोलते हैं। अभी कुछ बनाना नहीं है, अभी कुछ बनाना नहीं है, ठीक है। अलग अलग टाइप का, अब जैसे मान लो सिकनेस भी ऐसा हो सकता है कि बुखार हुआ तो वापस आदमी नॉर्मल हो सकता है, लेकिन तुम फैक्ट्री में काम कर रहा था, तुम्हारा हाथ कट गया, तो ऐसा टाइप का हाथ तो वापस नहीं उगेगा। अरे नहीं उगेगा ना भाई, तो हाथ तो वापस नहीं आएगा, तो फिर वो परमानेंट डिसेबिलिटी हुआ। तो वापस एग्जाम में अगर क्वेश्चन आया बोलेगा परमानेंट डिसेबिलिटी, तो वापस से एरो मत बना देना। अरे भाई सोच समझ नहीं समझा क्या? तुम फैक्ट्री में काम कर रहा था तो एक बार परमानेंट डिसेबिलिटी हो गया, हो गया, वापस ऐसे एरो मत बना देना हेल्दी की तरफ में, ठीक है। सो बेसिकली ये वाला को मिटा दे रहे हैं, ठीक है। एक ऐसा फोर्स जो कि तुमको डेड होने पे मजबूर करे, that is force of mortality. सुनो, एक हम लोग पढ़े थे डेल्टा, डेल्टा एक ऐसा फोर्स जो कि फंड को ग्रो होने पे मजबूर करे। यहां पर एक ऐसा फोर्स जो कि तुमको अलाइव स्टेट छोड़ के डेड स्टेट पकड़ने पे मजबूर करे, वो है फोर्स ऑफ मोर्टेलिटी। और इसका डेफिनेशन ये है। अब देखो, रुको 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 रुको, ये एच क्यू एक्स है ना, जीरो क्यू एक्स क्या होता है? जीरो क्यू एक्स क्या होता है? ये देखो, ये देखो नालायक को देखो, नहीं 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 नहीं, मैं बोला जीरो क्यू एक्स क्या होता है? मर गया क्या अभी तुम? जीरो, ठीक है, कॉपी करो पहले यहां तक। बेसिकली इसका डेफिनेशन ये है, यहाँ पर माइनस में जीरो क्यू एक्स लिख लोगे तो बेटर रहेगा, और यहाँ पर एच माइनस जीरो लिख लोगे तो बेटर रहेगा। मैंने टाइम में चेंज हुआ जीरो से एच, तो आपके क्यू में क्या चेंज हुआ? H Q X minus zero Q X. अब लिखते चलना, mu denotes the rate of change in Q over time. कल हम लोग जो कर रहे थे ना, सब के एक्स के लिए कर रहे थे, आज वाले क्लास में सब टी एक्स के लिए करेंगे। माने जो exact future life time random variable है ना, उसके लिए हम लोग कर रहे हैं। इसलिए हम लोग को पहले फोर्स को डिफाइन करना जरूरी है कि भाई तुम कितना टाइम तक जिया और उस समय तुम्हारा जो एज था उस समय उस एज में तुम पे फोर्स ऑफ मोर्टेलिटी लगा। ठीक है, mu denotes the rate of change in Q over time. ठीक है, इसके बाद में लिखना it is an instantaneous measure of mortality, instantaneous measure of mortality. ठीक है, ब्रैकेट में लिख देना हर सेकंड मरने का रेट, हर सेकंड मरने का रेट। ठीक है, हर सेकंड मरने का rate. Mu denotes the rate of change in Q over time. It is an instantaneous measure of mortality. Her second मरने का rate. Mu has got dimension, time inverse, unit year inverse. Time inverse कैसे आ रहा है? क्योंकि नीचे टाइम है ना, नहीं समझा? ऊपर म्यू प्रोबेबिलिटी नहीं है, म्यू क्या है? ऊपर में है प्रोबेबिलिटी और नीचे में है टाइम, इसलिए हर सेकंड मरने का रेट। अरे zero Q X for example, एक साल में मरने का प्रोबेबिलिटी है बारह परसेंट, आपने उसको डिवाइड कर रहे हैं ना एच से, तो वो एक रेट निकल के आ रहा है, और नीचे टाइम पीरियड है बोल के टाइम इनवर्स, नीचे है ना टाइम, इसलिए time inverse and unit normally year inverse. ठीक है, कॉपी करिए इसको। अब नेक्स्ट हेडिंग लगाना, probability density function. Probability density function of Tx.
एक पहले इंट्यूजन दे रहा हूं मैं, जैसे small f T x T, small f मतलब क्या होता है, स्मॉल एफ मतलब क्या होता है, पीडीएफ। तो एक इंट्यूजन दे रहा हूं, एक साल का आदमी टी इयर्स जिया, उसका एज हो गया एक्स प्लस टी, उस पर फोर्स लग गया, वो मर गया, तो TPX mu x plus T. इसी को अपने को प्रूफ करना है, इसी को अपने को प्रूफ करना है। इंट्यूजन बहुत क्लियर है, एक्स साल का आदमी टी इयर्स जिया तो टीपीएक्स, उसका एज कितना हो गया एक्स प्लस टी, फोर्स लगेगा तो क्या हो जाएगा म्यू एक्स प्लस टी। ठीक है, ये अपने को पीडीएफ प्रूफ करना है, ये अपना इंट्यूजन हो गया। कॉपी हो गया ऊपर का पर नोट्स। हाँ, अब ध्यान देना, आज सारा इमीडिएटली के टाइम से सोचना, आज सारा इमीडिएटली के पॉइंट से सोचेंगे, ठीक है। ओके, ध्यान देना, अपने चालू कर रहे हैं सीडीएफ से, तो capital F, capital F T X T, capital F T X T is what, probability T X is less than equal to T, माने मेरा जो complete future life time random variable है वो टी या फिर उसके पहले खत्म हो जाएगा, मतलब हम टी के पहले मर जाएंगे, तो क्या हो जाएगा टी क्यू एक्स, ठीक है, टी क्यू एक्स। अब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, पीडीएफ। सीडीएफ को डिफ्रेंशिएट करने से क्या मिलता है, पीडीएफ। तो यहां पर आएगा DDT of what, DDT of what, बोलो मुझसे, T Q X which is what, DDT of what, 1 minus, yes excellent, TPX which is minus DDT of TPX। पहले यहां तक कॉपी कर लीजिए, ठीक है, ये आगे भी हम लोग को काम में आएगा ये रिजल्ट। अब अगर हम लोग फर्स्ट प्रिंसिपल से देखें, फर्स्ट प्रिंसिपल से देखें, ये जो है ना इस पे ध्यान देना, डीडीटी ऑफ टीक्यूएक्स पे ध्यान देना। तो limit, limit h tends to zero capital F T x, कुछ कॉपी मत करना, रुक जाओ, टी प्लस एच, ये देखो ना इस पे ध्यान दो, ये जो है ना ये वाला पे, इसका हम लोग डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं। डी बाई डी एक्स क्या होता है, f of x plus h minus f x by x plus h minus x, वही कर रहे हैं। F of T x T plus h minus f T x T whole divide में क्या आएगा बताइए, हाँ T plus h minus T, copy कर लीजिए इसको। तो ये क्या आएगा, limit h tends to zero, now capital F T x T plus h का मतलब क्या हो जाएगा, टी प्लस एच के पहले पहले मर जाएगा, मतलब T plus h Q x minus T Q x by h.
अब इसको Q से P में कन्वर्ट कर दो। So limit h tends to zero, one minus t plus h p x minus one minus t p x whole divide by h. Limit h tends to zero, t p x minus t plus h p x by h. अब क्या करूंगा, दोनों से, दोनों से टी पी एक्स कॉमन ले लूंगा, आएगा one minus h p x plus t. मैं समझा रहा हूं, बार बार समझाऊंगा। ये देखो, इधर देखो, मेरी तरफ देखो, t plus h p x मतलब एक्स साल का आदमी को कितना साल जियाना है, एक्स साल का आदमी को टी प्लस एच जियाना है। पहले टी जिया दिया, पहले टी जिया दिया तो उसका उम्र कितना हो गया, एक्स प्लस टी। तो एक्स प्लस टी साल का आदमी और कितना जिएगा, एच। तो one minus h p x plus t. अब ये लिमिट्स किसका है, लिमिट्स किसका है, एच का है। इसमें तुमको एच दिख रहा है क्या? तो ये क्या है, कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। ठीक है, यहां पर क्या आएगा, limit h tends to zero h q x plus t by h. याद आ रहा है अभी म्यू एक्स का मैंने डेफिनेशन लिखवाया था, limit h tends to zero h q x by h. यहां पर क्या है, h q x plus t है, तो ये क्या हो जाएगा, t p x into mu x plus t. ये सिर्फ तुम्हारा थर्स्ट को बुझाने के लिए है, प्रूविंग इसका एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है। और अब आ भी सकता है क्योंकि I F O भी अब ओपन बुक हो गया, सॉरी क्लोज बुक हो गया, ठीक है, तो अब आ सकता है, बट, uh, ओपन बुक में जनरली ये लोग प्रूविंग नहीं देता था। कहां से? बारह तारीख को ना बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, कोई भी मिस मत करना, ठीक है। सुबह नौ बजे आ जाना एकदम, कहीं भी रहता हो उससे फर्क नहीं पड़ता है, सुबह उठ के आ जाना। ए ये फॉर्म नया है, उठो वहां से, ये नया फॉर्म है।
खाली एक ही चीज करना है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। जितना प्रैक्टिस करेगा ना एग्जाम में उतना सक्सेस होगा, ये बात याद रखना। नहीं आ रहा है वापस से वीडियो देखो, नहीं आ रहा है वापस से वीडियो देखो, नहीं आ रहा है डाउट्स पूछो, नहीं आ रहा है वापस से डाउट्स पूछो, नहीं आ रहा है फिर से वीडियो देखो, क्लास करो, ठीक है। Practice practice and practice, nothing else. Yes Pranit,
Sir ये T plus H P X से नेक्स्ट वाले में कैसे गए हम नीचे, जो ब्लू सर्कल है?
दोनों से टीपीएक्स कॉमन किए तो वन आया, माइनस मैंने क्या बोला, एक्स साल के आदमी को टी प्लस एच जी आना है, तो पहले एक्स साल के आदमी को टी ईयर्स जी आया, वो तो बाहर आ गया।
हाँ। हाँ।
मैं यहाँ पर लिख देता हूँ लाल में, देख लो, T plus H P X is what, T P X into H P X plus T. तो बेसिकली पहले एक्स साल के आदमी को टी ईयर्स जी आया, उसका एज हो गया एक्स प्लस टी, फिर एच ईयर्स और जी आया। इज इट ओके? हाँ या ना? ठीक है, कॉपी हो गया क्या? कुछ छूट रहा है क्या ऊपर का? थोड़ा एक दो प्रूफ करे ताकि तुम लोग म्यू से कंफर्टेबल हो जाओ, ठीक है। देखा वो जैकेट लेके आई, देखो, वेरी गुड। तुम आज एक एग्जांपल सेट कर रही हो क्लास में। यस भूमिका,
सर यहाँ पे आप जो रेड से लिखे हुए वापस बता सकते हैं?
कहाँ से बेटा?
यहाँ पे आप रेड से जो अभी आप बताए।
रेड से ना। एक्स साल का आदमी को टी प्लस एच ई एस जी आना है। मैं आपको ऐसे नहीं समझाता हूँ सर, नंबर से बताइए, नंबर से बताते हैं। अगर मान लो चालीस साल का आदमी को पांच साल जी आना है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, two P forty into three P forty two, वही किया और कुछ नहीं किया है, ठीक है। एक और प्रूविंग करेंगे, टाइम नहीं वेस्ट करेंगे एकदम। आओ अभी हम लोग को प्रूव करना है T P X is exponential minus integration zero से T mu X plus S D S, ठीक है। अब ध्यान दो, capital F T X T मतलब सी डी एफ जो है वो अपना बन रहा है टी क्यू एक्स, है ना। अभी अपने की अगर अपने को small F T X T निकालना है तो अपने को करना पड़ेगा D D T of T Q X, हाँ या ना? बोलते चलो। So this is what minus D D T of T P X, अभी जस्ट ऊपर में किए, चेक कर लो, minus D D T of T P X, हाँ या ना?
ठीक है, इसका मतलब क्या है, F cap small f T x T just अभी हमने निकाला, which is what, small f T x T is what, T P x mu x plus T is minus D D T of T P x. हाँ या ना? तो अभी मैं क्या कर रहा हूं, T P x divided by D D T of T P x is equal to minus, sorry sorry कुछ कॉपी मत करना, एक मिनट रुको, मैं उल्टा लिख दिया हूं, एक मिनट रुक जाओ, हाँ एक मिनट रुको। So minus mu x plus T is D D T of T P x by T P x, ठीक है, minus mu x plus T is D D T of, जो बच्चा बता दिया वो पास, एक्स एन, हम जिसको पूछेंगे वो, तुम बोलो। Very easy, DDT of L N T P x. क्यों बोलो तो? अब इसका करो डिफरेंशिएशन, अब इसका करो one by TPX into DDT of TPX, chain rule. Is it clear? Copy कर लीजिए पहले यहां तक फटाफट, नीचे मतलब ऊपर करें, कहां से ये मैंने ये सिंप्लीफिकेशन में चल रहा है, हाँ बस अब dt उधर चला जाएगा और दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। <clears throat> ऊपर और अब कुछ करना ही नहीं है। अब अपने क्या करेंगे, डिफरेंशियल को उधर ले जाएंगे, cross multiply. Now integrating both sides, तो अब मैं क्या करूंगा, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स में इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स में मैं क्या करूंगा, ध्यान देना। इंटीग्रेशन जीरो से t d of S P x, ये डिफरेंशियल है क्योंकि लिमिट्स में टी है, बोल के अंदर में एस कर दिया। Now this is equal to integration of zero से t minus mu x plus s, क्या होगा बताओ? dt will become ds, ठीक है। अब इंटीग्रल और डिफरेंशियल कट जाएगा, इंटीग्रल और डिफरेंशियल कट जाएगा, तो क्या बचेगा बताओ? एस पी एक्स जीरो से t is what minus integration zero से t mu x plus s ds. So tpx minus zero px is what? हाँ बोलो, कुछ गड़बड़ हो रहा है। अरे एक मिनट, एक minute, sorry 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 sorry, एक मिनट को पूरा काटना पड़ेगा अपने को। अरे यहाँ पर तो एल एन होगा, मैं एल एन वही मैं बोल रहा हूँ, मेरा हिसाब सुबह मैं रट के आया चार बजे, पता है मैं डर गया अभी एकदम, मैं बोला सुबह तो चार बजे रटा था, सुबह चार बजे जब रटा था ना तो वो हट गया था, अभी अचानक से आ रहा है, क्या बोला? हाँ है ना, कल तीन बजे उठना पड़ेगा भाई, आज सुबह ही मैं बोला रट के आया हूँ पढ़ के।
सो ये एल एन कहाँ से आया है बता सकते हो?
एल एन ही तो भाई, एल एन का ही तो झमेला था। ये देखो ये रहा, तुम लोग ना फॉलो करो, रटने में ना बहुत मेहनत लगता है, फिर ऐसे बीच में कंफ्यूज हो रहे हैं।
हाँ ये कैसे हुआ एल एन सर? बीच में।
सुनो मेरे बात को एक सेकंड को, तनिष्क मजाक कर रहे थे। DDT of TPX by TPX का मतलब क्या है? DDT of L N TPX होगा ना। अब आप करो इसका डिफरेंशिएशन तो ऊपर वाला ही आएगा। एल एन एक्स का क्या होता है? वन बाई एक्स। अगर एल एन एक्स स्क्वायर है तो क्या होगा? One by x square into D D, D D x of x square. तो one by TPX into DDT of TPX का क्या हो जाएगा? DDT of L N TPX, ठीक है। फिर उसके बाद में dt को उधर लेके गए, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो जीरो से t d of L N S P x, ठीक है, is equal to what? Integration zero से टी माइनस बाहर में है mu x plus s d s, और ये वाला जो है ज्यादा कुछ चेंज नहीं होगा, यहां पर आएगा L N S P x zero से टी। अब देखो टी डालेंगे, ये भी गलत हो गया। अब क्या आएगा? L N T P x minus L N zero P x, वही चल रहा है, वही चल रहा है। सो यहां पर क्या आएगा? L N T P x minus zero P x is what? One, and log one is what? Zero. Thank God. Zero से t mu x plus s d s, तो this is what? T P x. अब एल एन है ना तो एक्सपोनेंशियल हो जाएगा वहां पर, एक्सपोनेंशियल माइनस इंटीग्रेशन जीरो से t mu x plus s d s.
चलो कॉपी कॉपी।
सर मेरे को एल एन वाला पार्ट फिर से बता दो कि जब ये कॉपी कर लेंगे।
तुमको क्या दिक्कत हुआ एल एन वाले में, तुम ये बताओ। तुम पहले हमको ये बताओ ddx of L N x cube क्या होगा, तुम पहले हमको ये बताओ।
L N X,
L N x cube का डीडीएक्स क्या होगा, तुम पहले हमको ये बताओ।
एक्स क्यूब का ना, तो one by x cube into
L N x cube का तुम मेरे को बताओ। हाँ तो one by x cube into D D x of x cube करेगा ना, वही तो किया है भाई, यहाँ से यहाँ आया और कुछ नहीं किया है।
हाँ हाँ जी,
अब तुम एक्स क्यूब को टीपीएक्स की तरह सोचो,
हाँ हाँ समझ गया।
ठीक है। ये प्रूविंग हो गया। अब तुम लोग को पता चलेगा, एक क्वेश्चन देता हूं मैं, ठीक है। एसेट कौन कौन दे रहा है, हाथ उठाओ। एक दो तीन और चार, ठीक है। दस से एक है ना एग्जाम। एसेट में ना बहुत सिंपल फंडा है, मेरा बात समझ लेना। जितना भी क्वेश्चन आए पहले जो जो आ रहा है फटाफट टिक करते चलना, ठीक है। जो जो आ रहा है पहले तुम लोग फेल मत हो जाना एसेट में, जो जो आ रहा है पहले फटाफट टिक करते चलना। अप्लाई कॉमन सेंस। और बहुत बार तुम लोगों को क्या होगा ना, आंसर नहीं समझ में आएगा तो आंसर बैठा देना क्वेश्चन में। सिंपल है ना, आंसर बैठा देगा क्वेश्चन में तो भी तो आंसर सही समझ में आ जाएगा ना। तो एकदम कोई क्वेश्चन में मान लो तीन नंबर का क्वेश्चन है तो एकदम हिसाब लगा लेना, तीन घंटा में तुमको करना है सौ नंबर, माने हर, हर एक नंबर का डेढ़ मिनट है तुम्हारे पास, एक नंबर का डेढ़ मिनट, तीन मिनट का, तीन नंबर का क्वेश्चन में साढ़े चार मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए, एकदम हाथ में टाइमर होना चाहिए। नहीं समझा? देखेगा क्या होगा, एक क्वेश्चन ऐसा देगा ना, शुरू के तरफ में ही देगा, शुरू के तरफ में ही देगा, ऐसा एक क्वेश्चन देगा ना, मतलब तुम्हारा उसमें पंद्रह मिनट निकल जाएगा, और जहां उसमें पंद्रह मिनट निकला मतलब तुम फेल, ठीक है। पहले छोटा छोटा एक एक नंबर का खोजना एकदम फटाफट फटाफट फटाफट। जैसे इंग्लिश एकदम इजी आएगा, ये मत सोचना इसमें सोचने का टाइम, जो आ रहा है टिक करते चलो। इंग्लिश एकदम इजी आएगा, डीआई एकदम इजी आएगा, एलआर एकदम इजी आएगा, ठीक है। जो लोग लिया है कोचिंग नहीं लिया, देखना यूट्यूब पे भी वंदिता मैम का वीडियोस वगैरह दिया हुआ है, एलआर डीआई इंग्लिश का, सब फटाफट फटाफट देख के खत्म करो, ठीक है। और आ, जो लोग लिया है वो लोग का तो मॉक है ही बीस तो, जो लोग नहीं लिया आई आई का पास पेपर कर लेना, मैंने ए सेट का ना देखना बहुत सारा पास पेपर दिया हुआ है, सैंपल तो ठीक है, लेकिन पास पेपर भी कर लेना, ठीक है। चलो क्वेश्चन लिखो। तो संडे को एक काम करते हैं, आ, तुम लोग डेढ़ घंटा में तो आ जाएगा ना, एक बजे अगर है तो डेढ़ डेढ़ घंटा में तो आ ही जाएगा। अरे बोलो। हाँ तो ठीक है, हम क्लास दो बजे से रख रहे हैं, हड़बड़ी मत करना, सम्स क्लास होगा उस दिन। तो सम्स जैसे मान लो शुरू का दो सम्स मिस होगा, वो बैकअप में कर लेना। जैसे मान लो कोई आया दो पंद्रह में तो उसका एक सम मिस होगा, कोई दो तीस पे आया तो दो सम, कोई दो पैंतालीस पे आया तो तीन सम, ठीक है। दो से छह सम्स क्लास ही होगा उस दिन, ठीक है। चलो आओ, mu x is what zero point double zero five e to the power zero point zero nine x minus twenty. डरो मत। Find the probability, find the probability. X अपने को दिया हुआ है थर्टी, एक्स मतलब होता है एज, माने एक तीस साल का आदमी will die between ages 55 and 65, will die between ages, will die between ages 55 and 65। ठीक है, इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनो। तीस साल का आदमी है, पच्चीस साल रुक के दस साल के अंदर मरेगा। तीस साल का आदमी है, पच्चीस साल रुक के दस साल के अंदर मरेगा। So this is nothing but 25 deferred 10 Q 30. So this is what 25 P 30 into 10 Q how much? 55. So this is 25 P 30 1 minus 10 P 55. Clear है? या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 25 P 30 minus 35 P 30. एक सॉल्व करेंगे, अरे अभी तो किए ना, TPX is exponential minus integration zero से T mu x plus S ds. Sir पता कैसे चलेगा कि उसी फॉर्मूला से करना है? भाई साहब जब म्यू दे देगा और बोलेगा टीपीएक्स निकालो तो वही तो एक फॉर्मूला है, ठीक है। कॉपी कर लिया यहाँ तक तो समझ गए ना। टीपीएक्स एक बार 25 को लेके करेंगे फिर कुछ नहीं करना पड़ेगा। 25 को लेके जब करेंगे ना तो अपने को पैटर्न समझ में आ जाएगा। फिर अपने क्या करेंगे, 25 के जगह में खाली रिप्लेस करेंगे इससे 35 से, ठीक है। मैं बोला पच्चीस ऊपर करेंगे क्या, वैसे ऊपर ना, हाँ समझ गया। मैं बोला 25 लेके पहले करेंगे। अब देखो मैं दिखाता हूं, 25 पी थर्टी है ना, तो this is what exponential minus integration zero से टी था ना, तो यहाँ पर टी कितना है जल्दी बताओ, यहाँ पर टी कितना है जल्दी बताओ, 25 mu x plus S, mu x x कितना है, mu thirty plus S D S. तो वहां पर जो फॉर्मूला में जो एक्स है ना, x is going to get replace by what, नालायकों की फौज इकट्ठा कर रखी है यहाँ पर। थर्टी प्लस एस, बेटा इधर देख, तेरे को दिख नहीं रहा है, ये देख क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक्स निकालना क्या है, तो एक्स के जगह पे क्या बैठेगा, एक्सपोनेंशियल माइनस जीरो से twenty five, zero point double zero five e to the power zero point zero nine, thirty plus S minus twenty D S. So this is what exponential minus zero point double zero five, zero से twenty five, e to the power point zero nine, ten plus S D S. तो क्या होगा इसमें, exponential minus zero point double zero five e to the power zero point nine integration zero से twenty five e to the power zero point zero nine S D S. So this is what exponential minus zero point double zero five e to the power zero point nine e to the power zero point zero nine S by zero point zero nine zero से ट्वेंटी फाइव। कॉपी करिए। So exponential minus zero point double zero five e to the power zero point nine by zero point zero nine e to the power zero point zero nine into twenty five minus e to the power zero point zero nine into zero. अब तुम लोग समझा हम क्या बोल रहे थे? अब ये आ गया ना, दिस इज फॉर twenty five P thirty. अब थर्टी फाइव निकालना होगा तो जहां जहां ट्वेंटी फाइव है वहां उसके जगह में क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव। समझा ना? सॉल्व करो, आंसर निकालो। कॉपी क्या क्या नहीं हुआ बताओ, ये सब कॉपी हो गया? इसके ऊपर वाला करो, आराम से करो। ये वाला सबका हुआ क्या? ये वाला नीचे मतलब ऊपर, इसके पहले का उसका नहीं हुआ, वो थोड़ा स्लो है। हम्म,
फिफ्टी फाइव।
टेन क्यू फिफ्टी फाइव होगा ना।
हम्म। कॉपी हो गया यहाँ तक? कॉपी हुआ ये वाला? कॉपी हुआ ये वाला? कितना आ रहा है बताओ, फाइनल आंसर बताना। ये फाइनल आंसर नहीं है, फाइनल आंसर बताओ, मैं आ रहा हूँ एक मिनट में।
कितना आ रहा है बताइए फटाफट, इतना टाइम नहीं दूंगा। जीरो पॉइंट फाइनल आंसर बताओ। जीरो पॉइंट ना वन सिक्स थ्री फोर तो नहीं है आंसर।
One three five four.
मेरे को फाइनल बताओ, ये, ये ट्वेंटी फाइव पी थर्टी का आंसर है, मेरे को चाहिए फाइनल आंसर। अभी तक भी मेरे को सही आंसर नहीं मिल रहा है, जहां तक मेरे को लग रहा है। Yes, Khushi Jain has given, Aman Sharma has given the correct answer. हाँ, फाइनल आंसर जो आएगा ना zero point two six six two double eight, ये सही आंसर है। देखा क्या रटते हैं हम, क्वेश्चन छोड़ो आंसर भी रट लेते हैं। पूजा किसका आ रहा है सिंटैक्स एरर? मंदिर है घर के बगल में कोई? कैलकुलेटर के साथ तुम भी जाओ। तेरा भी आ रहा है सिंटैक्स एरर? आ गया क्या? मेरा तो फिजिकल एग्जाम होता था भाई, हम तुम लोग से बहुत बड़ा है, एक डिकेड का हम लोग के बीच में गैप है। हाँ हाँ हाँ, उस समय बहुत अच्छा होता था, मतलब उस समय लैविश सेंटर्स होते थे, माने वहां पर वो लोग पूरा अरेंजमेंट्स करते थे एंड बहुत डिस्टेंस होता था। मैंने एक बहुत बड़ा हॉल बुक होता था और ब्रिटिश काउंसिल एग्जाम कंडक्ट कराता था, बहुत अच्छा सेंटर्स होता था कोविड के पहले। अब तो घर से होता है, लॉजिस्टिक्स का कॉस्ट में भी they are trying to save may be. Exam तो यार एग्जाम की तरह ही होना चाहिए ना, तो मॉल नहीं बन पाता होगा घर पे, दिक्कत तो होता ही होगा। एंड हर बच्चे के पास में you can not expect a study station sort of, जैसे मेरे पास अभी भी नहीं है। तो बहुत लोग बेड पे पढ़ते हैं, फिर टेबल लेके पढ़ते हैं, तो वो सब में दिक्कत तो आता ही है। वाईफाई का ऐसा इश्यू तो है ही, उपाय नहीं है जो है।
सर जीरो अगर आपकी वाली कैलकुलेशन कर रहे हैं तो zero point three one three five four आ रहा है।
अरे नहीं रे मालिक, वो एक का आंसर है, मैं वही तो बोल रहा हूँ। पहले ये निकालना पड़ेगा, फिर निकालेगा थर्टी फाइव पी थर्टी, और फिर इन दोनों को माइनस करेगा। ये निकालना है ना भाई मेरे, ये निकालना था। सर इक्वेशन में thirty Five P thirty कैसे आया बताओ, इसका मैं क्या जवाब दूं तेजस संगोई को?
Got it.
ये देखो यहीं से तो चल रहा हूं मैं। Twenty five deferred ten Q thirty निकालना था, माने तीस साल का आदमी पच्चीस साल जी के दस साल के अंदर मरेगा, तो twenty five P thirty into ten Q fifty five, ten Q fifty five को लिखा one minus ten P fifty five. तीस साल का आदमी पच्चीस साल जिएगा, उसका उम्र हो जाएगा फिफ्टी फाइव, फिर दस साल और जिएगा, तो थर्टी फाइव पी थर्टी आ रहा है माइनस में। ठीक है, दोनों को पहले इवैल्यूएट करना पड़ेगा। तेजस संगोई ये वाला का आएगा, उसके बाद में अपने को सिमिलर तरीके से निकालना है थर्टी फाइव पी थर्टी, बस खाली ये जो ट्वेंटी फाइव है इसके जगह में थर्टी फाइव कर देना है, बट तुम लोग शुरू से करना था कि तुम लोग का प्रैक्टिस होगा। आया आपका? आया? इनको बुलाओ। आपका आया? कितना आ रहा है इंडिविजुअल आंसर ट्वेंटी फाइव पी थर्टी का?
Zero point three one three five और zero point zero four seven.
Zero point zero four seven two. Time लग रहा है मतलब कैलकुलेट करने में, लगने दो टाइम, लगने दो टाइम। सैटरडे संडे थोड़ा लंबा लंबा क्लास कर लेंगे ना तो क्या है अपना वो हो जाएगा, और सैटरडे संडे सारा तगड़ा तगड़ा सम्स बना लेंगे एकदम दस साल का, तो फिर बस मैं हूँ डॉन, इसका तो बस लगेगा, बस उड़ रहा तुम लोग।
कैसे लगाएंगे सर? माइनस सर पावर
हम्म,
पावर लिख के तो बीच में माइनस जो आ रहा है।
एक एक करके आ जाएगा। दे कैलकुलेटर, उसको दिखा दे तो माइनस का राइट बटन दबा के राइट। ए हुआ क्या? हेडिंग लगाओ।
Whole life assurance, whole life assurance case है EOYOD, end of year of death. मेरा बात सुनो, मैंने बोला हम लोग contingencies में क्या क्या करेंगे, सर्वाइवल और डेथ का प्रोबेबिलिटी से चालू करेंगे। सब लोग मेरी तरफ देखेगा, सर्वाइवल और डेथ का प्रोबेबिलिटी से चालू करेंगे, वो अपना हो गया। अभी अपने को क्या करना है, इंश्योरेंस कंपनी का आउटगो को एस्टिमेट करना है। इंश्योरेंस कंपनी का आउटगो को एस्टिमेट करना है। तो इंश्योरेंस कंपनी का आउटगो सर्टेन है कि अनसर्टेन है, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, Expectation निकाल रहे हैं और फिर हम लोग उसका स्टैंडर्ड डिविएशन निकालेंगे, क्योंकि आउटगो अगर अनसर्टेन है तो ऊपर नीचे तो कर ही सकता है ना, तो वही चीज निकाल रहे हैं, ऑन एवरेज कितना आउटगो होगा, इसीलिए Expectation निकालेंगे, ठीक है। एंड फिर उसके बाद variance भी निकालेंगे आउटगो का, फिर उसका रूट करके स्टैंडर्ड डिविएशन आएगा, ताकि मेरे को ये पता चले कि ठीक है भाई ऑन एन एवरेज मेरे को इतना पे आउट करना है एंड ऑन एन एवरेज इतना ऊपर और इतना नीचे हो सकता है, उससे ज्यादा ऊपर पॉसिबल, उससे कम नीचे possible, but on an average मेरे को एक रेंज निकालने के लिए मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन निकालना है। तो जितना भी सारा टाइप का प्रोडक्ट्स है, पांच टाइप का प्रोडक्ट्स है, उसका अपने टोटल में दस केस करेंगे। दस केस मतलब सबसे पहले अपने करेंगे whole life assurance, end of the year of death, उसका मीन variance, ऐसे करके करेंगे टर्म का, प्योर एंडोमेंट का, एंडोमेंट इंश्योरेंस का, डेफर्ड का। ये हो गया end of the year of death, mean variance दस हुआ। यही चीज अपने को करना है इमीडिएटली ऑन डेथ के लिए, समझा ना। अभी अपना टारगेट ये है। फिर उसके बाद में अपन करेंगे भाई इंश्योरेंस कंपनी को प्रीमियम मिल रहा है रेगुलर, वो हो गया basically life contracts, life contracts, annuity contracts is life contracts. उसमें हम लोग क्या करेंगे, तुम एक साल जिएगा मतलब एक प्रीमियम, दो साल जिएगा मतलब दो प्रीमियम, तीन साल जिएगा मतलब तीन प्रीमियम, वैसा। तो वो हो गया लाइफ कॉन्ट्रैक्ट्स, वो बात का चीज है, ठीक है। चलो एक समझ गया, बाकी सब समझ जाएगा। सबसे पहले हम लोग बनाएंगे प्रेजेंट वैल्यू रैंडम वेरिएबल। मेरे मेरा देखो, सबसे पहले हम लोग बनाएंगे प्रेजेंट वैल्यू रैंडम वेरिएबल, मतलब जो प्रेजेंट वैल्यू का जो इक्वेशन बनाएंगे उसमें रैंडम वेरिएबल होगा। Contingencies में दो ही रैंडम वेरिएबल होता है, के एक्स टी एक्स। जब end of the year of death करेंगे तो क्या आएगा, के एक्स। जब इमीडिएटली करेंगे तो क्या आएगा, टी एक्स। आओ, present value random variable v to the power k x plus one, इसका मतलब समझो, v to the power k x plus one का मतलब समझिए, v to the power k x plus one का मतलब समझिए। देखो के एक्स का मतलब क्या होता है, के एक्स का मतलब क्या होता है, फ्यूचर में कितना बर्थडे मनाएगा। अगर मान लो फ्यूचर में सोलह बर्थडे मनाता है, मतलब किसके किसके बीच में मर जाएगा, सोलह और सत्रह। पैसा कब मिलेगा एंड ऑफ the year में, सत्रह पे, इसलिए के एक्स प्लस वन, इसलिए के एक्स प्लस वन। सर हटाइए, रटने वाले बच्चे ध्यान देंगे, हमेशा जब भी एंड ऑफ द ईयर होगा ना के एक्स प्लस वन होगा, जब भी इमीडिएटली ऑन डेथ होगा तो टी एक्स होगा, क्योंकि उसी स्पॉट उसी समय पैसा मिल जाएगा, इसलिए टी एक्स।
ठीक है, कभी भी कोई भी, कभी भी कोई भी कठिनाई हो, के एक्स के संग में हमेशा प्लस वन आएगा ही आएगा, रट लो। ठीक है, तुमको सामने सामने दिखेगा v to the power k x, not possible, not possible. क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि भाई स्टार्ट पे तो हो ही नहीं सकता है ना, स्टार्ट पे तो पैसा मिल ही नहीं सकता है। ठीक है, कॉपी करिए इसको। Expectation ऑफ प्रेजेंट वैल्यू क्या बोलता है? Summing over the range of, अब जैसे देखो के एक्स है ना, तो के एक्स, एक मेरे बात समझना, के एक्स क्या क्या वैल्यू ले सकता है? जीरो, वन, टू, थ्री, कोई अमर है तो चलते जाएगा अप टू इंफिनिटी। अरे हाँ, नहीं क्या, अरे हाँ हो सकता है, अश्वत्थामा कल की देखा कि नहीं? तो फिर जीरो से infinity, k runs from zero to infinity, k runs from zero to infinity. पता है क्यों मैटर नहीं करता इंफिनिटी? क्यों मैटर नहीं करता पता है? तुम बीस साल का जब अपने याद है प्रेजेंट वैल्यू निकाले थे तो कितना आया था? पॉइंट वन समथिंग आया था ना। तुम चालीस साल करेगा तो वो कितना हो जाएगा? फर्क ही नहीं पड़ता है ना। ठीक है, तुमको वही तो बात है, सपना दिखा रहा है सारा कंपनी, म्यूचुअल फंड कंपनी बोल रहा है बीस साल बाद इतना हो जाएगा। भाई बीस साल बाद उसका वैल्यू नहीं रहेगा एक करोड़ का। ठीक है, summation k runs from zero to infinity v to the power k plus one probability k x is equal to k. अरे किस चीज का Expectation निकालना है? प्रेजेंट वैल्यू का। और प्रेजेंट वैल्यू क्या है? V to the power k plus one, v to the power k plus one. तो जो भी चीज का Expectation निकालना है that into probability का सम। Expectation का मतलब क्या है? जो भी चीज का Expectation निकालना है, ठीक है, जो भी चीज का Expectation निकालना है, expectation of, I mean sorry, summation of that into probability का सम। बहुत सिंपल है, v to the power k plus one into probability k x is equal to k. अब मतलब समझो, अब पहले जीरो डालेंगे, जीरो डालेंगे मतलब कितना बर्थडे बनाया? जीरो डालेंगे मतलब कितना बर्थडे बनाया? कॉपी कर लो पहले, कॉपी कर ले इसको। जीरो डालेंगे मतलब कितना बर्थडे बनाया? ये देख नींद में भांग पी क्या है। जीरो डाल रहे भाई, जीरो तो कितना बर्थडे बनाया? जीरो। पैसा एक पे मिलेगा ये बोल, ठीक है। अगर के के जगह में जीरो डाल रहे मतलब कितना बर्थडे मनाया? जीरो। पैसा मिलेगा एक पे क्योंकि पहला साल में ही मर गया। सो, इसीलिए v to the power one into probability k x is equal to zero. झूठ मत बोलना, झूठ मत बोलना, कल ही कराए थे k x is equal to zero, कल ही कराए थे ना k x is zero, zero birthday मनाएगा मतलब क्या, एक साल के अंदर मर जाएगा, मतलब क्या क्यू एक्स। इसीलिए कल करा दिया था कि आज झूठ नहीं बोलो, ठीक है। Plus v square probability, sir यही तो किए थे, अरे यही तो किए थे ना, मैं तो आपको बोला ही। एनुइटी में क्या होता है, एनुइटी में क्या होता है, V V square V cube. यहां पर क्या बोल रहे हैं, पहला साल में पैसा मिलेगा अगर मर गया तो, दूसरा साल में पैसा मिलेगा अगर मर गया तो, तीसरा साल में पैसा मिलेगा अगर, ये जो सारे अगर है मतलब क्या, प्रोबेबिलिटी, और प्रोबेबिलिटी कर बताए हैं क्या रहे तुम, plus v cube probability kx is equal to 2 plus dot dot up to infinity. So v into kx 0 मतलब क्या, qx plus v square px q x plus 1 plus v cube 2px q x plus 2 plus dot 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 infinity. इसको मतलब से समझाइए सर, इसको, इसको मन से समझाइए। देखो पहला साल में मर गया तो क्या होगा, टाइम वन पे पैसा मिलेगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू और ये होगा इसका प्रोबेबिलिटी क्या है क्यू एक्स। दूसरा साल में मर गया, पैसा कब मिलेगा, टाइम टू के एंड पे, तो वी स्क्वायर ये होगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, एक साल जिएगा और फिर सेकंड ईयर में, ठीक है। तो इसको हम लोग नोटेशन देंगे capital A X, capital A X, कोई भी घर वर मत बना देना, ठीक है। Capital A X, this is the EPV of whole life assurance of re one, EPV of whole life assurance of re one, ठीक है ना। तो इसका मतलब तो ये हो गया ना, summation k runs from 0 to infinity v to the power k plus 1 k p x q x plus k. अब आप यहाँ पर भी अगर k के जगह में 0 1 2 डालोगे तो ऊपर वाला ही आएगा, ठीक है। बहुत सिंपल चल रहा है, बहुत सिंपल चल रहा है, एकदम लाइट रख रहा हूं, ठीक है। अब एक चीज देखना, ई पीवी का स्क्वायर, इधर इधर देखो, मेरे तरफ देखो, पीवी का स्क्वायर का Expectation, मुंह से बोलो ना, हाँ, पीवी का स्क्वायर का Expectation, तो पीवी का स्क्वायर मतलब क्या, V will become, V will become what, V square, V square will become V to the power 4, और बाकी प्रोबेबिलिटी का स्क्वायर होगा क्या, प्रोबेबिलिटी का स्क्वायर, प्रोबेबिलिटी का स्क्वायर नहीं होता है, तो क्या हो जाएगा, v square q x v to the power 4 p x q x plus 1 plus dot dot up to infinity, ठीक है। तो this is nothing but summation k runs from 0 to infinity v to the power 2 k plus 1 k p x q x plus k, समझा? V is being replaced by what? V is being replaced by what? V square, क्योंकि अपने को निकालना है ना variance ऑफ प्रेजेंट वैल्यू, तो variance of present value is what? EPV square minus EPV का होल स्क्वायर। और इसका जो नोटेशन होता है टू ए एक्स, टू ए एक्स, देखो 2, देखो 2 कहाँ है, देखो टू ए एक्स, ए के ऊपर 2 है, so variance of present value is nothing but two A x minus A x का होल स्क्वायर।
अगर ये कोई समझ गया ना, वो सारा भी बना देगा, सारा अभी दस मिनट, अभी अभी वो साढ़े सात बज रहा है, सात चालीस पे सारा बना देगा, लेकिन पहला वाला समझाना पड़ेगा ना। अभी देखो इससे सारा केस कैसे निकलेगा पता है? इससे सारा केस कैसे निकलेगा? अब टर्म में आओ तो टर्म में इंफिनिटी नहीं होगा, टर्म में इंफिनिटी नहीं होगा, होगा v to the power n, n minus one P x Q x plus n minus one. क्यों बोलो तो? क्योंकि लास्ट तुम कब मर सकता है, एन माइनस वन और एन के बीच में, समझा? उसके बाद प्योर एंडोमेंट में आइए, प्योर एंडोमेंट में तो क्या होता है, एक ही होता है एन, तो v to the power n कब मिलेगा, मरने से ना जीने से? जीने से, तो इसलिए एनपीएक्स आएगा ना एनक्यूएक्स आएगा, एनपीएक्स। तो प्योर एंडोमेंट में क्या होगा, v to the power n NPX. Endowment insurance is nothing but it is the sum of term insurance and pure endowment, दोनों का प्लस कर देंगे। और एक है डेफर्ड, तो डेफर्ड में अगर एन इयर्स डेफर्ड है, अगर एन इयर्स डेफर्ड है तो पहला पैसा कब मिलेगा, जो बच्चा बता दिया वो पास है। अगर एन इयर्स डेफर्ड है, N, N for, N for Nagpur, अगर एन इयर्स डेफर्ड है तो पहला पैसा कब मिलेगा, एन प्लस वन पे, so v to the power n plus one, और वो पैसा लेने के लिए पहले तो एन इयर्स जीना पड़ेगा एनपीएक्स, और फिर मरना पड़ेगा Q x plus n plus dot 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 to infinity. हाँ मतलब अप टू इंफिनिटी है ना, ठीक है। तो एक केस समझने से कभी खुशी कभी गम देखा है, क्या बोलता है उसमें बताओ तो? उसमें ऋतिक रोशन रहता है, तुम लोग कौन कौन नहीं देखा पहले ये बताओ, कभी खुशी कभी गम, सीरियसली?
मैंने एक तो मतलब इसी के थोड़ा
सर बहुत पहले देखी।
कभी खुशी कभी गम में क्या दिखाता है, उसमें ऋतिक रोशन रहता है, शाहरुख खान रहता है। तो ऋतिक रोशन छोटा भाई रहता है, शाहरुख खान बड़ा भाई रहता है। तो उसको बोलता है कि आ, शाहरुख खान उसको समझाता है, बोलता है कभी भी परेशानी हो तो आंख बंद करना और अपने मम्मी पापा का नाम लेना, देखना सारी मुश्किलों के हल निकल जाएंगे। तो इस कोर्स में भी कभी भी तुमको कोई भी समय प्रॉब्लम हो तो आंख बंद करना और फर्स्ट प्रिंसिपल को याद करना। फर्स्ट प्रिंसिपल मतलब जो पहला खेप में क्लास कराए थे वो सर्टेन कैश फ्लोज का फर्स्ट प्रिंसिपल, और जो दूसरा खेप में क्लास कराएंगे contingencies का फर्स्ट प्रिंसिपल। कोई भी सम, कोई भी सम, ये, ये जो पहला जो कराए आठ क्लास और अभी जो कराएंगे सात आठ क्लास, मतलब कोई भी सम हम लोग इससे बना सकते हैं, इसके बाहर कुछ नहीं है, ठीक है ना। ये समझ लो, अब, अब फिर बोलेंगे तो तुम लोग शायद अगला कोर्स में एडमिशन ना लो। ये समझ लो कि पंद्रह क्लास की फीस दी है, यस, यही पंद्रह क्लास है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये वाला two A x minus A x का स्क्वायर, ठीक है। अब ये जो है इसको फर्स्ट प्रिंसिपल बोलते हैं, ठीक है।
अब एक चीज समझना, ये वाला हो गया सबका कॉपी। अब देखो मान लेते हैं आई चार परसेंट है, इधर देखो दो साल अक्यूमुलेट करेंगे तो फैक्टर क्या बनेगा, 1.04 का स्क्वायर माइनस वन। अगर मान लो दो साल के बराबर का रेट निकाल रहे हैं, दो साल के बराबर का रेट निकाल रहे हैं तो ये निकलेगा 0.0816। ध्यान सुनो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। मैं बोलता हूं कि चार पे दो बार टानो, चार पे दो बार टानो या फिर 8.16 में एक बार टानो, बात बराबर है। दोबारा बोल रहा हूं, जब तक नहीं समझ तब तक बोलते रहूंगा। चार पे दो बार टानो या फिर 8.16 में एक बार टानो, बात बराबर है, हाँ या ना? हाँ। दोबारा बोलूंगा, तुम लोग मन में बैठाओ इसको। चार पे दो बार टानो, चार पे दो बार टानो का मतलब होता है one by one point zero four square या फिर एट पॉइंट वन सिक्स पे एक बार टानो। सर बात तो बराबर ही है ना, सर बात तो बराबर ही है, बात तो बराबर ही है, ठीक है। अब एक चीज देखो, ये जो EPV स्क्वायर जो निकाले ना, EPV स्क्वायर, इधर देखो, मैं बोलता हूं we square मत लिखिए, we square को एक नया रेट से बदलेंगे वी डैश, कॉपी मत करना, V dash Q X, V dash का square P X Q X plus one plus dot dot up to infinity. So this is nothing but A X at the rate I dash percent. और ये I dash percent कैसे निकलेगा पता है? वन प्लस आई का square minus one, one plus I का स्क्वायर माइनस वन। कुछ नहीं कर रहा है, तुम क्या किया यहां पर ध्यान दो, तुम बोला सर हम we square को लेंगे V dash, one by one plus I का स्क्वायर को लेंगे one by one plus I dash, cross multiply तो I dash क्या आएगा, वन प्लस आई का स्क्वायर माइनस वन। कॉपी करिए इसको। यस, एसी क्या करे बताओ तुम, कर दिए, बढ़ा दिए। अरे बहुत बार क्या होता है, सिंप्लीफिकेशन का टेक्निक है, ठीक है, बहुत बार ऐसा कुछ तुमको रेट दे देगा जो तुम फंस जाएगा, ठीक है, इसीलिए basically two A X is A X at the rate I dash percent.
Simplification है ना इसका।
हाँ हाँ हाँ, कितना कर दे बताओ, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी सेवन पे let's settle, क्योंकि फिर वो जो जैकेट पहनी है उसके संग बहुत बड़ा नाइंसाफी हो जाएगा, क्योंकि वो तो बोलेगी सर आप तो जो बोले हम वही किए, लेकिन हमको तो क्लास में गर्मी लग रहा था, ठीक है। क्या तुम जैकेट पहन के आओ?
एक और चीज देखेंगे अभी, जब मन में आ रहा तो करा दे रहा हूं, ठीक है। ये लो कॉपी हो गया कि सबका? थोड़ा झटाझट करेगा तो ज्यादा चीज करेंगे, क्योंकि मेरा टाइम का वैल्यू है, नहीं तो एक दो चीज उड़ा देंगे। मजाक करे, ऐसा कभी नहीं करेंगे। हम लोग कंपाउंड इंक्रीजिंग एन्युटी किए थे, तो कंपाउंड इंक्रीजिंग एन्युटी में इसी का, इसी से रिलेटेड चीज करा रहे हैं। कंपाउंड इंक्रीजिंग एन्युटी में मान लो दो परसेंट से बढ़ रहा है और दस परसेंट आने का रेट है, दो परसेंट से बढ़ रहा है और दस परसेंट आने का रेट है और बीस साल का है, तो पहला, पहला क्या बनेगा? one point zero two V plus one point zero two V का स्क्वायर। सर अमाउंट, अरे भाई गधेड़ो, अमाउंट ये सबको छोड़ो, क्रक्स को पकड़ो, एक रुपया मान लो, जब कुछ नहीं दिया है तो एक रुपया सौ रुपया मान लो, ठीक है, प्लस डॉट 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 बीस साल हो रहा है तो वन पॉइंट जीरो टू we का टू द पावर ट्वेंटी। इसमें बेसिकली हो क्या रहा है, दो परसेंट से बढ़ा रहे हैं और दस परसेंट से टान रहे हैं, बढ़ा के टान रहे हैं, बढ़ा कम रहे, टान ज्यादा रहे, तो मतलब बढ़ा के क्यों टानते, नेट में टानिए, गलत। भाई तेरे को देख के मेरा क्या होगा तेरा, मैं बोला बढ़ा के मत टानिए, नेट में टानिए। तो नेट में टानेंगे कैसे, ध्यान दो। मैं बोलता हूं वन पॉइंट जीरो टू वी को ले लो वी डैश, तो one point zero two by one point one is what, one by one plus I dash. तो यहां से I dash मेरा क्या आएगा जल्दी बताइए, one point one by one point zero two minus one, फटाफट से कैलकुलेट करो, समवेयर लेस देन एट, कितना आ रहा है, zero point zero seven eight four three. अब मेरा बात सुनो, ये आ रहा है ना, इसका मतलब क्या हुआ पता है क्या? अब ये we dash, we dash का square dot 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 V dash to the power twenty, this is nothing but level annuity paid in arrears for twenty years, level annuity paid in arrears for twenty years, copy कर लीजिए इसको। तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, ए ट्वेंटी एट द रेट ये परसेंट। झटझट कैलकुलेट हो गया ना, टानने का रेट, डिस्काउंट रेट मतलब interest rate, risk discount rate मतलब इंटरेस्ट रेट। आई दो परसेंट से बढ़ेगा और दस परसेंट से टनेगा।
आई दिया हुआ है दस परसेंट का एंड इंक्रीज का परसेंटेज दिया हुआ है दो परसेंट। arrears में पेमेंट होगा ट्वेंटी इयर्स। री वन। तेरा ई एस प्लस है कि एम एस है? ई एस प्लस है ना, ठीक है। सत्ताईस में भी ठंडा लग रहा है। ठंड जिसको ज्यादा चाहिए तो पीछे तरफ और ठंड कम चाहिए तो आगे की तरफ, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब झट झट कॉपी करेगा, ठीक है। हेडिंग लगाना टर्म इंश्योरेंस। इसका सबसे पहले बनाएंगे प्रेजेंट वैल्यू रैंडम वेरिएबल। तो v to the power k x plus one if k x is less than n, समझ गया ना, and zero if k x is greater than equal to n। माने अगर तुम n बर्थडे मनाया, जैसे ही तुम nth बर्थडे का केक काटा, मतलब पॉलिसी खत्म, साफ बात है भैया, ठीक है। तो k x should be less than n, तो मैक्सिमम कितना बार केक काट सकता है, n माइनस वन, इसलिए k x less than n, ठीक है। <clears throat> इसका नोटेशन देखो, चक्कर आ जाएगा तुम लोग को। ए एक्स के ऊपर वन, फिर ऐसे कोलन और फिर एन और फिर ऐसे घर। इसमें दो टाइप का स्टेटस है, एक है लाइफ स्टेटस जो कि है एक्स और एक है ड्यूरेशन स्टेटस जो कि है एन। एक्स के ऊपर वन इसीलिए है कि इंसान, माने जो कंपनी है वो क्या बोल रहा है, आपको पैसा मिलेगा। पैसा कब मिलेगा, अगर ड्यूरेशन खत्म होने के पहले आदमी खत्म हो जाएगा तो ही पैसा मिलेगा, इसीलिए एक्स के ऊपर वन है। अब बेहुदा क्वेश्चन रात के बारह बजे पूछा कि एन के ऊपर टू क्यों नहीं है, इसका कोई जवाब नहीं है, ये एक स्टैंडर्ड नोटेशन है। तो एक्स के ऊपर वन है, इसका मतलब क्या है, ड्यूरेशन स्टेटस एन खत्म होने के पहले लाइफ स्टेटस एक्स खत्म होना चाहिए, मतलब ड्यूरेशन खत्म होने के पहले लाइफ खत्म होगा तो पैसा मिलेगा, ठीक है, इसलिए एक्स के ऊपर वन है, ठीक है। ध्यान देना, summation k runs from zero to क्या होगा, जल्दी बताओ। K runs from zero to n नहीं होगा, अभी तो बोला कि एन का केक काटने से ही प्रॉब्लम है रे मेरा भाई, एन माइनस वन होगा। V to the power k plus 1 probability kx is equal to k. So this is equal to what? 0 डालो तो VQX plus V square PX QX plus 1 plus dot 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 plus V to the power n, n minus 1 years जिएगा एंड जब उसका एज हो जाएगा x plus n minus 1, एक साल के अंदर मर जाएगा।
प्रॉब्लम है इसमें, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। ये तो आ गया ना अपना प्रॉब्लम क्या है पता है तुमको? टेबल बुक में एंडाउमेंट इंश्योरेंस मिलेगा, होल लाइफ मिलेगा, टर्म नहीं मिलेगा। तो इसलिए टर्म नहीं मिलेगा ना, तो टर्म को तोड़ के जबरदस्ती होल लाइफ बनाना पड़ेगा। टर्म को तोड़ के जबरदस्ती होल लाइफ बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे ध्यान से सुनो। ये देखो, ये आ रहा है ना अपना, इस पे फोकस करो, इसको सोचो, इसको तुम लोग डीप डाइव करो और इसको सोचो कि इसमें अगर इसको होल लाइफ बनाना है तो क्या करना होगा इसमें। हाँ वेरी गुड, क्या बोला, अगर सर इसको होल लाइफ बनाना है तो जीरो से एन माइनस वन अपने पास है। एक काम करिए सेम ही चीज का, एक काम करिए सेम ही चीज का एन टू इंफिनिटी प्लस और सेम ही चीज का एन टू इंफिनिटी माइनस। तो ये वाला जो चीज है ये अपने को करना पड़ेगा। तो जब प्लस करेंगे तो ये वाला और ये वाला मिलके क्या हो जाएगा, होल लाइफ, और इसको अपने को ठिकाने लगाना है। पहला वाला दूसरा वाला समेशन जीरो से एन माइनस वन एंड एन से इंफिनिटी मिलके क्या हो जाएगा, होल लाइफ। जीरो से इंफिनिटी होल लाइफ। ये जो माइनस वाला पार्ट है इसको अपने को एडजस्ट करना पड़ेगा, माइनस वाले पार्ट को अपने को एडजस्ट करना पड़ेगा, इसको एडजस्ट करेंगे, ठीक है। इसको यहाँ ये वाला भी, ये वाला कॉपी मत करना, ठीक है, ये वाला कॉपी मत करना, ये रुक जाओ, इसको पहले ये दोनों स्टेप कॉपी करो, ये वाला हो गया ना, ठीक है। अब नोट में लिखो, नोट में लिखो, in order to make this, in order to make this solvable we will convert into whole life. ये वाला स्टेप कॉपी हो गया ना सारा, सबका कॉपी हो गया, हाँ या ना? In order to make this solvable we will convert this into whole life, ठीक है। अब ध्यान देना होल लाइफ में, होल लाइफ में ध्यान देना, होल लाइफ में ध्यान देना। समेशन जीरो से एन माइनस वन अपने पास है, प्लस कर रहे हैं एन टू इंफिनिटी, तो ये दोनों मिलके क्या बन जाएगा, ए एक्स माइनस अपना आ रहा है एन टू इंफिनिटी, इसका अपने को देखना पड़ेगा। तो पहले मैं इसी को सॉल्व कर रहा हूं। Summation k runs from n to infinity v to the power k plus one probability kx is equal to k। Copy करो पहले यहां तक। हाँ अरे ये दोनों का तो ax हो गया ना, खाली लास्ट वाले का कर रहा हूं मैं।
एन माइनस वन ही है, एन माइनस वन से एन माइनस वन।
अरे भाई n minus one तो उधर आ गया ना, तो अब n चाहिए ना, continuous नहीं है डिस्क्रीट है।
एक क्रक्स का बात बोले, जो बच्चा समझ पाएगा समझ जाना, जो नहीं समझेगा दो मिनट बाद समझ जाएगा। के का वैल्यू डाल रहे एन से इंफिनिटी, ठीक है। तो इसका मतलब है, इसको दूसरे तरीके से सोच, सोचवा रहे तुम लोग को, देखिए सो, सोच पा रहे कि नहीं पा रहे, सोच आ रहे कि नहीं आ रहा है। इसका मतलब जब के का वैल्यू जीरो डाल रहे हैं तो जीरो, वन डाल रहे तो जीरो, ऊपर का पार्ट को छोड़ दो, ये वाला कॉपी हो गया क्या तुम लोग का, ये ऊपर वाला कॉपी हो गया क्या प्लस वाला? हड़बड़ी में कॉपी ढंग से कर, मतलब ऐसा नहीं कि तू कुछ भी कॉपी कर ले, ठीक है। अब एक बात सोचो, अभी इसको हटा दो, अब खाली इसके बारे में सोचो। ये समझ गया मतलब तुम लोग आज का क्लास में सुन रहा था, ठीक है। ये वाला अपने को दिया हुआ है, इसका मतलब समेशन चालू हो रहा है एन से, समेशन चालू हो रहा है एन से। अब इसको तुम डालो, इसको डालेगा तो क्या मिलेगा, बस सोचते हैं, मन में सोचो, आंख बंद करके सोचो। V to the power n plus one, ठीक है, v to the power n plus one, probability k x is n, मतलब तुम एन बर्थडेज मनाया, एन बर्थडेज मनाया तो क्या आ रहा है, n p x into q x plus n, मतलब तुम एन बर्थडेज मना रहे और तुम एक एन से एन प्लस वन के बीच में मर जा रहा है। फिर नेक्स्ट जब तुम वैल्यू डालेगा एन प्लस वन, तो v to the power n plus two, n plus one p x q x plus n plus one. इसका मतलब तो यही हुआ ना कि तुम पहली बार तुमको पैसा कब मिलेगा, पहली बार तुमको पैसा कब मिलेगा, अगर तुम एन से एन प्लस वन के बीच में मरता है, मतलब पहला एन में अगर तुम मर गया तो तुमको कोई पैसा नहीं मिलेगा। ये क्या है, डेफर्ड। डेफर्ड तो डेफर्ड अलग से नहीं करना, यहीं पर करा दे रहे हैं। डेफर्ड का पीवीआरवी यही होता है। डेफर्ड में क्या होगा ना, टर्म का ठीक उल्टा हो जाएगा। आप अगर के एक्स लेस देन एन देखोगे तो वहां पर जीरो मिलेगा, आप अगर एन के पहले मर गए तो कुछ नहीं मिलेगा, आप एन के बाद मरोगे तो फिर आपको पैसा मिलेगा ना, v to the power k plus one, ठीक है। अब इसका देखो ब्रेकअप देखो, v to the power n plus one probability k x is equal to n plus v to the power n plus two probability kx is equal to n plus 1 plus dot dot up to infinity. So this is nothing but v to the power n plus 1 npx qx plus n plus v to the power n plus 2 n plus 1 px qx plus n plus 1 plus dot dot up to infinity. हाँ या ना? कॉमन लेंगे अब इसे, देखो v to the power n npx, ठीक है, अंदर में क्या बचेगा, v q x plus n plus v square p x plus n। क्यों? एक साल का आदमी को n plus, एक साल का आदमी को n plus वन ईयर्स जियाना था, पहले n years जिया दिए तो और कितना साल जियाएंगे, एक साल, ठीक है। Q x plus n plus one plus dot dot up to infinity. ये पता है क्या है? एक बार तुम लोग होल लाइफ इंश्योरेंस में जाओ, होल लाइफ इंश्योरेंस में जाओ, खाली इसको देखना, खाली इसको देखना एक बार, मैं नीचे कर दूंगा। होल लाइफ इंश्योरेंस में जाओ और खाली इसको देखो। और एक बात सोचो, अगर मान लो x को अपने रिप्लेस कर देते हैं x प्लस एन से तो क्या मिलता? यही मिलता। वहां पर क्या था? V Q X, V square P X, Q X plus one, यही था ना। तो this is nothing but this is A X plus N. समझ गया ना? यहीं पर अपना डेफर्ड भी हो गया, ठीक है, क्योंकि डेफर्ड में क्या है, पहले एन ईयर्स में तो कोई पेमेंट नहीं मिलेगा। पहला पेमेंट कब मिलेगा? अगर आप एन से एन प्लस वन के बीच में मरते हैं तो। ठीक है, कॉपी करिए इसको। ये सारा तुम लोगों का किया हुआ है, v to the power n plus one, v to the power n plus two, सब में खाली प्रोबेबिलिटी आ रहा है साथ साथ। तो टर्म इंश्योरेंस का ब्रेकअप क्या बन रहा है? A X one N is what? A X minus V to the power n N P X A X plus N. Similarly अगर EPV स्क्वायर निकालेंगे तो वो आएगा two A X one N which is two A X minus V to the power two N, क्योंकि V, V will be replaced by what? V square V to the power 2n NPX 2A X plus N. हाँ मैं कर रहा हूँ बेटा, एक मिनट। ये ऊपर वाला कॉपी हो गया? नहीं हुआ?
अगर तुम एन ईयर सर्वाइव कर जाएगा तो तुमको टाइम एंड पे पैसा मिल जाएगा। This is pure endowment. तो इस केस में EPV is very simple, summation k runs from n to infinity v to the power n into probability kx is equal to k। V to the power n आ जाएगा बाहर, ये हो जाएगा probability kx greater than equal to k। क्यों बोलो तो? क्योंकि आप पहले sorry kx greater than equal to n हो जाएगा, क्योंकि आप पहले n डालोगे फिर n प्लस वन फिर n प्लस टू, मतलब n या फिर उससे बड़ा, and greater than equal to n मतलब आपको मिनिमम कितना साल जीना है, n इयर्स जीना है, एंड मिनिमम n इयर्स जीने का प्रोबेबिलिटी क्या होता है, npx। मिनिमम n इयर्स जीने का probability is npx। So this is what v to the power n npx। बहुत सिंपल है, अगर आप टाइम एन पे जिंदा हो तो आपको पैसा मिलेगा, ठीक है। तो उसका present value is v to the power n and मिलने का प्रोबेबिलिटी इज npx। N के पहले मर गया तो कोई पैसा नहीं है, और n या फिर उसके बाद मरेगा तो उसी टाइम पे पैसा मिल जाएगा। इसका जो नोटेशन होता है that is a A X N के ऊपर वन होगा। दो स्टेटस है, लाइफ स्टेटस और ड्यूरेशन स्टेटस। तो इंसान का लाइफ बाद में खत्म होगा, ड्यूरेशन पहले खत्म होगा, इसलिए एन के ऊपर वन है, है ना। ड्यूरेशन पहले खत्म होगा, लाइफ बाद में खत्म होगा। हाँ, N duration X life status है। इसका EPV स्क्वायर क्या बनेगा, v to the power two n N P X. This is two A x N one. EPV square में टू आएगा, ए के सुपरस्क्रिप्ट में टू आएगा लेफ्ट तरफ में। इसका variance क्या बनेगा बताना। Variance of present value is what, v to the power two n N P X minus v to the power n N P X का होल स्क्वायर। हाँ बेटा, इसके और ऊपर इस वाले में, इस वाले में तुम बार बार डालेगा, जैसे n डालेगा, n प्लस वन डालेगा, सबका कोएफिशिएंट में क्या आएगा, v to the power n, तो वो कॉमन आ गया, अंदर में क्या आएगा, equal to n, n plus one, n plus two, n plus three, n plus four and so on. So that is what greater than equal to n, and greater than equal to n होने का प्रोबेबिलिटी क्या है, npx, कि आप मिनिमम n ईयर सर्वाइव करोगे। कॉपी कर लो इसको, हो गया एला सबका। इसके बाद हेडिंग लगाना एंडाउमेंट एश्योरेंस, ठीक है। सो एंडाउमेंट एश्योरेंस के केस में आपका जो प्रेजेंट वैल्यू रैंडम वेरिएबल बनेगा, if kx is less than n तो term assurance which is v to the power kx plus 1, if kx is greater than equal to n तो v to the power n which is pure endowment, ठीक है। सो इसका बहुत सिंपल है, कुछ करना नहीं है। इसका नोटेशन है axn, तो this is ax1n plus ax n के ऊपर 1। इसमें पैसा मिलेगा ही मिलेगा, श्योरिटी है। कॉपी हो गया तेरा ऊपर वाला। इसमें इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, v to the power minimum k x plus one comma n. So A x n क्या होता है, ध्यान देना, ए एक्स एन क्या होता है, summation k runs from 0 to n minus 1 v to the power k plus 1 probability kx is equal to k plus summation k runs from n to infinity v to the power n probability kx is equal to k. Copy करो इसको। मिनिमम क्यों बोल रहा है, अगर तुम पहले मर गया तो पहले मिल जाएगा, बाद में मरेगा तो एंड पे मिलेगा, टर्म के एंड पे।
इसका EPV स्क्वायर क्या बनेगा? Two A X N, this is two A X one N plus two A X N के ऊपर वन। इसके बाद नेक्स्ट है deferred whole life assurance. K X अगर एन के पहले है तो जीरो, एन या फिर उससे ज्यादा है तो V to the power K plus one. इसका जो EPV है, this is what summation k runs from n to infinity v to the power k plus 1 probability kx is equal to k। इसका नोटेशन होता है n deferred ax, माने होल लाइफ एश्योरेंस ही तो है लेकिन n years के लिए डेफर्ड है। इसका अपने आंसर क्या निकाले थे? V to the power n npx a x plus n and n deferred 2ax अपना क्या हो जाएगा? V to the power 2n npx 2a x plus n। ये है आपका EPV स्क्वायर। यस भूमिका चांडक बोलो।
सर ये EPV और EPV स्क्वायर है क्या? मतलब एक्सपेक्टेड प्रेजेंट वैल्यू का मतलब क्या है?
प्रेजेंट वैल्यू हो गया कि आपको जो पे आउट करना है उसका प्रेजेंट वैल्यू, मतलब उसका आज का वैल्यू। आप पे आउट करोगे 10 साल 20 साल 30 साल बाद उसका आज का वैल्यू, और हम लोग उसका Expectation निकाल रहे हैं because पे आउट का टाइम इज नॉट सर्टेन। तो हम लोग हर एक टाइम पे रख के देख रहे हैं कि अगर टाइम 1 पे होगा तो उसका क्या प्रोबेबिलिटी है, टाइम 2 पे होगा तो उसका क्या प्रोबेबिलिटी है, टाइम 3 पे होगा तो उसका क्या प्रोबेबिलिटी है, और सबको सम करके उसका Expectation निकाल रहे हैं।
और EPV स्क्वायर मतलब?
EPV स्क्वायर निकाल रहे हैं variance के लिए। EPV स्क्वायर का कोई मतलब नहीं होता है, प्रेजेंट वैल्यू का स्क्वायर का Expectation है ताकि variance निकाल पाए। Variance कैसे निकालते हैं? EPV स्क्वायर माइनस EPV का होल स्क्वायर।
ओके।
ठीक है, यहां तक हुआ सबका? हाँ, अब एक क्वेश्चन करेंगे, सब लोग टेबल बुक निकालो फटाफट से। होशियार चंद तो तुम लोग ज्यादा है ही, उपाय नहीं है। ये वाला कॉपी हो गया क्या सबका? कर कर कर, क्वेश्चन लिखो। Which one is greater, which one is greater, four Q sixty और सेवन क्यू फिफ्टी एट? कॉपी हो गया इसके ऊपर वाला? ये बताओ which one is greater, which one is greater? देखो 58 साल का आदमी 7 साल के अंदर मरेगा, ये वाला बड़ा है, बट इसको समझेंगे कैसे? 1 माइनस है, देखो 1 minus four P sixty, 1 minus seven P fifty eight. ठीक है, अब ध्यान देना, अब सेवन पी फिफ्टी एट का ब्रेकअप देखो, two P fifty eight into four P sixty into P sixty four. ठीक है, अब ध्यान दो, इसका, इसका और इसका सबका वैल्यू क्या है? लेस देन 1। तुम एक लेस देन 1 चीज को दो लेस देन 1 चीज से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो रिजल्टिंग क्या आएगा? और भी कम। फॉर एग्जाम्पल point eight into point nine into point two, तो पॉइंट एट से तो कम ही आएगा ना। तो ये बड़ा है और ये छोटा है। ठीक है, अब 1 से माइनस कर रहे हैं, 1 से माइनस करेंगे छोटा चीज को तो ये वाला पूरा चीज क्या आएगा? बड़ा। एंड 1 से माइनस करेंगे बड़ा चीज को तो ये वाला चीज पूरा क्या आएगा? छोटा। ठीक है, तो seven Q fifty eight is greater. As T increases, TPX goes down, TQX goes up. ठीक है, जाओ आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे। Thank you. कल चलो टेबल बुक लेके आना, कल पहले सम्स करेंगे। Thank you.
टेबल बुक, टेबल बुक, अरे table book is not book यार, वो लोग देंगे आपको साइड टेबल्स पूरा। अगर वो लोग का कोई एलएमएस होगा ना, डैशबोर्ड होगा, तो उसमें लोग आ जाएगा टेबल साइड में, टेबल का एक ऑप्शन होगा, उसमें क्लिक करने से टेबल बुक खुलेगा। हाँ प्राणित बोलो।
सर एक लास्ट टाइम पक्का।